हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत ही खुश, मन लगाकर पढ़ाई कर रहे होंगे। राइट बच्चों, तो मैं पूनम प्रजापत कक्षा बारहवीं में आप सभी बच्चों का स्वागत करती हूँ। अब रसायन विज्ञान बार बार बोलने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आप अब तो जानने लग गए हैं, है ना, कि हम आपको कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाते हैं। राइट, तो फटाफट फटाफट जल्दी से आ जाइए, क्लास को शेयर कर दीजिए और जल्दी से जुड़ जाइए, ताकि आज जो हम नया चैप्टर शुरू करने वाले हैं वो हम लोग अच्छे से सभी एक साथ पढ़ सकें। राइट बच्चों, तो फटाफट जल्दी से जल्दी शेयर करो, जितना हो सके जल्दी शेयर करो, ताकि बच्चे सभी आ जाएं। और आज जो अपनी क्लास होने वाली है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसका फायदा सभी को मिल सके, है ना। हम सब तो यही थेरेपी रखते हैं कि ज्ञान को जितना बांटो उतना बढ़ता है, है ना। मैं पर्सनली ऐसा सोचती हूँ, तो मैं चाहती हूँ कि जो बच्चे मुझसे जुड़े हैं थोड़ा वो भी ऐसा सोचें। राइट बच्चों, कहते हैं अच्छा करने से अच्छा मिल ही जाता है, इसीलिए हम सब वही कोशिश कर रहे हैं मिलकर, ताकि आप सभी बच्चों के सामने जो भी समस्याएं आ रही है पढ़ाई को लेकर वो सब डाउट हम क्लियर कर सकें, क्योंकि हम सब यहाँ पर आपको Doubtnut में पढ़ा रहे हैं। क्लियर? तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं हम आज की इस पाठशाला को। करें शुरू? आ गए सब? जल्दी से लिख दो फिर कमेंट में यस मैम, ताकि मैं शुरू कर सकूं मेरी पाठशाला को आप बच्चों के साथ। बच्चों हम आज अपना अगला चैप्टर ट्वेल्थ क्लास का थर्ड चैप्टर, जिसका नाम है रासायनिक बलगतिकी, जिसे हम केमिकल काइनेटिक्स भी कहते हैं। क्लियर? बात समझ आ रही है? नाम से क्या समझ में आता है और हम इसको किस तरह से पढ़ेंगे ये अभी मैं बताऊंगी, और साथ ही हम आज कौन सा टॉपिक पढ़ने वाले हैं उसके ऊपर डिस्कस करते हुए हम आज के मेन टॉपिक तक पहुंचेंगे। ओके, तो जुड़ गए सब लोग? आ गए? शेयर कर दो भाई जल्दी से ताकि सब बच्चे जुड़ जाएं। ओके जी, चलते हैं। हम लोग आज जो चैप्टर पढ़ने वाले हैं बेसिकली वो फिजिकल केमिस्ट्री का टॉपिक है, जहाँ से न्यूमेरिकल्स आते हैं, थ्योरेटिकल क्वेश्चंस नहीं आते हैं। राइट, हमने भी वही कोशिश की है कि आपको उसी तरीके से पढ़ाया जाए। तो अपना जो चैप्टर का नाम है वो जस्टिफाई करते हुए हम आज के टॉपिक को देख लेते हैं कि आज का टॉपिक जो है हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। तो आज बच्चों हम पढ़ेंगे कि रासायनिक बलगतिकी जो है वो क्या होती है, साथ ही उसमें जो अभिक्रियाएं हैं उन्हें कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है और उनका वेग क्या होता है। राइट, चलते हैं जी, शुरू करते हैं। आज जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं वहीं से शुरुआत करते हैं, पर पहले चैप्टर का जो नाम है उसको थोड़ा सा बता देते हैं। चैप्टर है क्या? रासायनिक बल गतिकी, है ना बेटा? सही है कि गलत, जरा सब बता दे मुझे फटाफट। यही नाम है जिसे हम केमिकल काइनेटिक्स भी कहते हैं। रासायनिक यानी केमिकल कोई रिएक्शन, कोई अभिक्रिया, रासायनिक है ना, बल गतिकी, बल यानी कोई भी फोर्स उस पर लग रहा है, कोई ऊर्जा उस पर लगाई जा रही है और जिसकी वजह से वो अभिक्रिया गति कर रही है, यानी उसमें कोई ना कोई कार्य हो रहा है। क्लियर? जब कोई रसायन किसी भी अभिक्रिया को अभिक्रिया को एनर्जी प्रोवाइड करता है तो अभिक्रिया में गति हो जाती है, यानी उसका कोई ना कोई वेग आज उसमें कोई ना कोई वेग उत्पन्न हो जाता है। अर्थात कोई रासायनिक अभिक्रिया किस वेग से संपन्न होती है, उसकी अभिक्रिया का वेग क्या होगा, यदि आप ये पढ़ना चाहते हैं तो आप इसे किस टॉपिक में पढ़ेंगे, वो होगा आपका रासायनिक बल गतिकी। किसी बल या ऊर्जा के माध्यम से यदि कोई अभिक्रिया को संपन्न कराया जाता है तो वह होता है रासायनिक बल गतिकी। बात समझ में आ गई, अब कोई दिक्कत नहीं, यानी बात ये क्लियर हो चुकी है कि हम इस चैप्टर में मेनली क्या पढ़ेंगे, अभिक्रिया का वेग, अभिक्रियाएं जो वेग के माध्यम से कितने प्रकार की होती हैं और उन्हें किस प्रकार से प्रदर्शित किया जाता है। क्लियर जी, बात समझ में आ गई सभी बच्चों को? पता चला ना अभी क्या होती है रासायनिक बल गतिकी? जनरली पता है क्या होता है, हम चैप्टर का नाम लिखते हैं, लिखकर हम टॉपिक पर आ जाते हैं, बच्चों को पता ही नहीं होता कि वो टॉपिक जो चैप्टर आप पढ़ रहे हैं वो चैप्टर क्या है, राइट। इसीलिए हम एक नए तरीके से आपको हर चीजों को क्लियर करने की कोशिश कर रहे हैं, इसलिए ज्यादा से ज्यादा फायदा उठाओ, ज्यादा से ज्यादा क्लास को शेयर करो ताकि सभी बच्चे इसका लाभ उठा सकें। ओके, चलिए जी, तो इसकी परिभाषा पर एक नजर डालते हैं। परिभाषा क्या कहना चाहती है? रसायन विज्ञान की वह शाखा जिसमें रासायनिक अभिक्रियाओं का वेग, रासायनिक अभिक्रिया का वेग तो अध्ययन करना ही है, साथ ही जब अभिक्रिया चल रही है, जब उसका कोई ना कोई वेग है, तो उस दौरान उसको प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं उनको डिस्कस किया जाएगा। साथ ही साथ जो अभिक्रियाएं हैं उनकी क्रिया विधि क्या होगी उसको भी यहाँ डिस्कस करते हैं। तो जब इन सब बातों का अध्ययन रसायन विज्ञान के जिस टॉपिक में किया जाता है उसे हम कहते हैं रासायनिक बल गतिकी। क्लियर बात समझ में आ गई होगी। तो ये रासायनिक बल गति की परिभाषा के साथ ही अब बढ़ते हैं आगे कि अभिक्रिया जब वेग को प्रदर्शित कर रही है तो उनके दौरान अभिक्रियाएं कितने प्रकार की होगी। अच्छा बेटा, कई अभिक्रियाएं होती हैं, होती हैं ना। जैसे अपन ने क्या किया, अम्ल में क्षार डाल दिया, पानी में अम्ल डाल दिया, डाल ही देते हैं, पानी में ठोस पदार्थ डाल दिया, या फिर यूं कहूं लोहे पर जंग लग गया, दूध का दही बन गया। ऐसी अभिक्रियाएं हम सब रियल लाइफ में देखते हैं। डन। जब ये अभिक्रियाएं देख रहे हैं तो ये अभिक्रियाएं कैसे संपन्न होती है? क्या कुछ ही सेकंड में हो जाती है, क्या कुछ समय लेती हैं, या फिर इतना समय ले लेती है कि सालों गुजर जाते हैं। तो इसी आधार पर अभिक्रियाओं के वेग को क्या किया गया, डिफाइन किया गया और अभिक्रियाओं के प्रकार बताए गए कुछ इस प्रकार। कितने प्रकार की होती है? तीन। और पहला प्रकार है उसमें क्या, तीव्र अभिक्रिया, या इसे हम दूसरा नाम लिख सकते हैं ताक्षणिक अभिक्रिया। ताक्षणिक अभिक्रिया। क्लियर बेटा? दूसरी है मंद अभिक्रिया, या इसे हम अति मंद भी कह सकते हैं। और तीसरी है बेटा मध्यम अभिक्रिया, जिसे हम केवल मंद अभिक्रिया से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। यानी ताक्षणिक अभिक्रियाएं क्या होती है इसकी परिभाषा को भी देखेंगे, कितना समय लगता है और किस तरह से ये जाती हैं, इनके एग्जाम्पल्स कौन-कौन से हैं उनको डिस्कस करते हैं। तो यहाँ तक बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दो यस मैम। चले ओके जी ओके। आइए सबसे पहले तीव्र अभिक्रिया। बेटा तीव्र अभिक्रिया क्या होती है? वे अभिक्रियाएं जो विद इन सेकंड यानी माइक्रो सेकंड्स में जो क्या हो जाती है, अभिक्रिया अभिकारक उत्पाद में बदल जाता है, वो तीव्र अभिक्रिया होती है। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल होता है क्या, अम्ल क्षार से लवण का बनना, एक उदासीनीकरण अभिक्रिया। सही है ना? अम्ल में जब क्षार डालते हैं तो तुरंत रिएक्शन हो जाता है, दोनों एक दूसरे में तुरंत घुल जाते हैं, तो वो अभिक्रिया क्या होती है, तीव्र अभिक्रिया। और ये किस प्रकार की होगी जरा आप कमेंट में लिखकर बताओ फटाफट, जब तक मैं परिभाषा को समझा देती हूँ। परिभाषा क्या है?
वे रासायनिक अभिक्रियाएं जो तेजी से चलती हैं और कुछ ही समय में पूर्ण हो जाती हैं, पूर्ण होने में बहुत कम समय लेती हैं। अभिक्रिया 10 की घात माइनस बारह सेकंड में पूरी हो जाती है, तीव्र अभिक्रिया कहते हैं। ऐसी अभिक्रियाओं का वेग मापन प्रायोगिक रूप से संभव नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि ये इतनी जल्दी, मैंने कहा ना, माइक्रो सेकंड्स में पूरी हो जाती हैं। किसमें राजा? माइक्रो सेकंड्स में पूरी हो जाती हैं, तो वहां पर अपन इसका मापन करना संभव नहीं है। तो ऐसी अभिक्रियाएं आयनिक प्रकार की होती हैं। किस प्रकार की होती है बेटा? आयनिक प्रकार की होती है। जरा ध्यान से, आयनिक अभिक्रियाएं किस प्रकार की होती है, ऐसा क्वेश्चन आता है तो बच्चे लिखेंगे क्या? तीव्र या ताक्षणिक अभिक्रियाएं। क्लियर? बात समझ में आई? एग्जाम्पल की ओर नजर। आयनिक अभिक्रिया, कार्बनिक प्रतिस्थापन अभिक्रिया तीव्र वेग अभिक्रियाओं के उदाहरण हैं। जैसे हम लोग क्या लिख सकते हैं, हम लोग लिख सकते हैं यहाँ पर HCl plus NaOH is equal to क्या बना बेटा, NaCl plus H2O। ये किस प्रकार की अभिक्रिया है? उदासीनीकरण। ये सब आप सभी बच्चे ये अभिक्रियाएं तो टेंथ में भी पढ़कर आए हैं, इलेवेंथ में भी पढ़कर आए हैं। तो उदासीनीकरण अभिक्रिया क्या होती है इस बात को आपको पता चल गया होगा, लेकिन ये बहुत ही कम समय में पूर्ण होती है, इसलिए इन्हें तीव्र अभिक्रिया कहा जाता है। चले, बात समझ में आ गई तो चलते हैं आगे। अगला टॉपिक है आपका कौन सी अभिक्रिया? मंद या अति मंद अभिक्रिया। अति मंद अभिक्रियाएं कौन सी होती है बेटे? कौन सी होती है? वे अभिक्रियाएं जो बहुत लंबा समय, यानी यूं कहूं कि सालों बीत जाते हैं तब जाके उनका प्रोडक्ट सामने आता है। हाँ या ना? दिमाग में यदि क्लिक कर रहा है तो जल्दी से मुझे कमेंट में लिखकर बताओ कि ये कौन सी अभिक्रियाएं होती हैं जो अति मंद होती हैं। जब तक मैं एक बार अभी परिभाषा को बता देती हूँ, कौन सी परिभाषा है, जरा एक नजर डालो। वे रासायनिक अभिक्रियाएं जो पूर्ण होने में बहुत अधिक लंबा समय ले लेती है, मंद अभिक्रियाएं कहलाती हैं और पूर्ण होने में मिनट से लेकर कई वर्ष लग जाते हैं। ये मिनटों में संपन्न नहीं होती, वर्षों में संपन्न होती है। जैसे क्या लोहे पर जंग लगना, या फिर यूं कहूं सेकंड एग्जाम्पल है ठोसों का विसरण।
हाँ या ना बेटा? बात समझ में आ गई होगी, क्योंकि ये अति मंद है, नहीं है तो बता दो। लोहे पर जंग क्या अपन लोहे के दरवाजे घरों में लगाते हैं, तो अगर वो तुरंत ही जंग लग जाएगा तो क्या हम यूज करेंगे? हम दरवाजा लोहे का बनाएंगे? कभी नहीं। पर बहुत साल बीतने के बाद वो थोड़ा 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 क्या होता है, संक्षारित हो जाता है और नष्ट होना शुरू हो जाता है। इसीलिए हम कहते हैं कि अति मंद या मंद अभिक्रिया है। लास्ट अभिक्रिया है आपकी कौन सी? मध्यम अभिक्रिया। ये कौन सी अभिक्रियाएं होती हैं? जो ना तो ज्यादा तीव्र होती हैं ना ही ज्यादा मंद होती हैं, यानी एक पर्टिकुलर समय जिसको हम लोग नोट कर सकते हैं, उस समय अंतराल में संपन्न होने वाली रासायनिक अभिक्रियाएं क्या कहलाती है? मंद अभिक्रियाएं कहलाती है। और ये एक प्रकार की कौन सी अभिक्रियाएं हैं? नोट कर लेना, आणविक प्रकार की अभिक्रियाएं होती है। जरा परिभाषा को देखेंगे। वे अभिक्रियाएं जिनका वेग तीव्र अभिक्रियाओं और मंद अभिक्रियाओं के बीच का होता है, यानी ऐसी समय जिनको अपन नोट कर सकते हैं, इतने समय में वो अभिक्रिया पूर्ण होती है। क्लियर? मंद अभिक्रियाओं से कम समय लगता है। संभावना को ऊष्मागतिकी के द्वारा निर्धारित किया गया और कहा गया उस रासायनिक अभिक्रिया की क्रियाविधि उस रासायनिक अभिक्रिया के वेग और अभिक्रिया के वेग को प्रभावित करने वाले कारकों को जानने के लिए पर्याप्त होती है। यानी हम इसके अभिक्रिया का वेग इन शॉर्ट कहूं तो ज्ञात कर सकते हैं, तीक्ष्ण में नहीं और मंद में भी नहीं। मंद में इतने साल कौन इंतजार करेगा, सालों जो अभिक्रियाएं लगा देती हैं उत्पाद बनाने में, उनको अपन नोट करना संभव नहीं है, क्योंकि इतना इंतजार कोई नहीं करता जिसके पास समय ही नहीं है इतना, राइट। तो चलते हैं एक नजर एग्जाम्पल पर। क्या कह रहे हैं कि हीरे को ग्रेफाइट में बदला जा सकता है। कार्बन का अपर रूप है ना हीरा, हीरे से क्या बन सकता है? ग्रेफाइट और क्या फुलरीन, तीनों है ना अपर रूप। तो वहीं पर बताया गया कि जब हीरे से ग्रेफाइट बनता है तो समय तो लगता है, लेकिन वो समय इतना पर्याप्त होता है कि हम उसे नोट कर सकते हैं। आणविक प्रकार की अभिक्रियाएं होती हैं, जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं बताऊं कि two H I is equal to H two plus I two, right. बात समझ में आ गई होगी। तो इस प्रकार की अभिक्रियाएं आणविक अभिक्रियाएं, या यूं कहूं अणुओं के द्वारा अभिकारक जो अणु होते हैं, अणु जब आपस में रिएक्शन करते हैं तो पदार्थ जो बनता है वो आणविक प्रकार की अभिक्रियाएं होती हैं। बात क्लियर हो गई, बात समझ में भी आ गई होगी। तो फटाफट उतार लेंगे। वैसे ये सब चीजें आपको पता है, मैं चाहती हूँ कि ये नोट्स आपको अच्छे से क्लियर हो जाएं, इसलिए मैं आपको इतना डिटेल में बता रही हूँ। तो बेटा फटाफट कमेंट में लिखो यस मैम। ओके डन। चलते हैं आगे अगले पड़ाव पर।
अब अपन देखते हैं कि रासायनिक बलगतिकी में हम अभिक्रिया के वेग के बारे में अध्ययन करते हैं और उसके अभिकार प्रभावित करने वाले कारकों का अध्ययन किया जाता है। अब अपन देखते हैं जो वेग है, जरा ध्यान दें, जो अभिक्रिया का वेग है ना, अभिक्रिया कितने, तो तीव्र अभिक्रिया, मंद अभिक्रिया और अति मंद अभिक्रिया। तो उसमें वेग की बात करें तो ताक्षणिक वेग, ताक्षणिक वेग और दूसरा है क्या, औसत वेग। क्लियर? अब ताक्षणिक वेग और औसत वेग क्या है? अभिक्रिया जिस वेग से संपन्न हो रही है तो उसके वेग को हम दो तरीके से डिफाइन कर सकते हैं। पहला ताक्षणिक और दूसरा औसत वेग। ये ताक्षणिक वेग तो ताक्षणिक अभिक्रियाओं के लिए ही हुआ ना, जो बहुत ही लम, कम समय में पूर्ण होती है। पर औसत वेग क्या है? औसत वेग राजा वो वेग है जिसमें अभिक्रिया को, अभिक्रिया जब संपन्न हो रही है तो उस वेग को हम ज्ञात कर सकते हैं। क्लियर बच्चों? जिस वेग को ज्ञात कर सकते हैं उसे औसत वेग कहते हैं, जिसे ज्ञात नहीं कर सकते हैं उसे ताक्षणिक वेग कहते हैं, यानी क्षणिक। अगर आप देखें तो एक पलक झपका और कार्य हो जाए तो वो क्षणिक मात्र तो हुआ, हाँ या ना? बात समझ में आ गई। तो कहा कि जो वेग होते हैं उनका अध्ययन अपन करते हैं और कौन कौन से वेग हैं, औसत वेग और ताक्षणिक वेग। क्लियर? बात समझ में आ गई? अच्छा जी, अच्छा, चलते हैं आगे। अब देखते हैं अपन अपना आगे। ये लो भाई, ठीक, ओके डन। अब चलते हैं अपन थोड़ा सा ध्यान देते हैं, अपन जो वेग पढ़ने वाले हैं उन्हें हम किस तरीके से व्यक्त कर सकते हैं। एक बात और थोड़ा सा ध्यान देना, जब अभिक्रिया संपन्न होगी तो ताक्षणिक वेग जब भी आप किसी को रिप्रेजेंट करके दिखाते हैं, हम जब उसे डिनोट करते हैं तो हम देखते हैं कि वो हमेशा डी से रिप्रेजेंट किया जाता है, वहीं औसत वेग को डेल से रिप्रेजेंट किया जाता है। राइट, किससे रिप्रेजेंट करते हैं? अभिक्रिया में अभिकारक और उत्पाद के आगे यदि डी लगा है इसका मतलब ये ताक्षणिक वेग है, और डेल लगा है इसका मतलब ये क्या है, औसत वेग है। बात समझ आ गई? क्लियर हो गई बात? ओके, अब चलते हैं हम आगे। अब देखते हैं जरा सा अभिक्रिया का वेग। ठीक, पहला अभिक्रिया का वेग जो है उस क्या होता है। ठीक, चलो मैं पहले समझाऊंगी फिर परिभाषा को पढ़ूंगी। अभिक्रिया का वेग ध्यान से समझना, और एक शब्द आएगा अभिक्रिया दर।
ठीक, अभिक्रिया का वेग अभिक्रिया दर में क्या फर्क होगा? वेग आर, जिसे हम हमेशा ये कहेंगे कि अभिक्रिया का वेग अभिकारक और उत्पाद की सांद्रता और समय के साथ जो परिवर्तन होता है उस पर निर्भर करता है। यानी अभिक्रिया या उत्पाद की सांद्रता में होने वाला परिवर्तन बटा समय में होने वाला परिवर्तन, या यूं कहूं कि अभिकारक या उत्पाद की सांद्रताओं में होने वाला परिवर्तन बटा परिवर्तन में लगा समय। लिख दूं, बात समझ में आ जाए तो। परिवर्तन में लगा समय। चलो मैं लिख ही देती हूँ अच्छे से ताकि मेरे बच्चों को चीजें क्लियर हो जाए, है ना। बात समझ में आनी चाहिए तभी जाके उस चीज को या टॉपिक को हम कोरिलेट कर सकते हैं। अभिक्रिया वेग क्या होता है? अभिकारक या क्रियाकारक। अब वही बात है ना, जब अपन सब चीजें सही करना चाहते हैं ना तो चीजें अभिकारक या उत्पाद की सांद्रता में होने वाला परिवर्तन बटा परिवर्तन में लगा समय। जबकि अभिक्रिया दर या दर नियम क्या होता है? दर नियम को भी आर से ही रिप्रेजेंट करते हैं, लेकिन वो होता है हमेशा क्या? केवल किसके बराबर, किसके समानुपाती? अभिकारकों की सांद्रताओं के समानुपाती होता है। इस बात को जो बच्चा अभी समझ जाएगा वो आगे सभी बातों को समझ जाएगा, इसीलिए मैं यहाँ पर बता रही हूँ। जब मैं अभिक्रिया का वेग बताऊंगी तो मैं लिखूंगी अभिक्रिया, अभिकारक या उत्पाद में परिवर्तन बटा परिवर्तन में लगा समय। जबकि मैं यहाँ पर जब दर नियम पढ़ाऊंगी तो मैं कहूं कि अभिक्रिया का वेग अभिकारकों की सांद्रताओं के क्या होता है, समानुपाती होता है। बात समझ में आ गई? अगर यस तो फटाफट कमेंट में लिखो यस मैम। ओके जी ओके। अब ये उतार लेना भाई बच्चों। अब चलते हैं आगे, अब परिभाषा की ओर बढ़ जाते हैं। इकाई समय में अभिकारक या उत्पाद की सांद्रता में होने वाले परिवर्तन को अभिक्रिया का वेग कहा जाता है। इसकी इकाई क्या होती है? वैसे तो ये है, पर मैं इसको आगे आपको निकाल करके भी बताऊंगी। Mole litre inverse second inverse.
और एटीएम टाइम इनवर्स यूनिट से प्रदर्शित किया जाता है। अभिक्रिया का वेग सूत्र उत्पाद या अभिकारक की सांद्रता में परिवर्तन बटा परिवर्तन में लगा समय। राइट, बात समझ में आ गई होगी। अभिक्रिया के वेग को सामान्यतया औसत वेग द्वारा ही प्रदर्शित किया जाता है। क्यों? क्यों किया जाता है ऐसा? क्यों, क्या होता है ऐसा जिसे इस तरह से रिप्रेजेंट किया जाता है? क्योंकि औसत वेग को ही हम लोग क्या कर सकते, ज्ञात कर सकते, ताक्षणिक और मंद में नहीं। क्लियर, बात समझ में आ गई? तो चलते हैं आगे। अब हम सबसे पहले देखेंगे कि ताक्षणिक वेग क्या होता है, उसको हम किस तरह रिप्रेजेंट करते हैं। फिर हम देखेंगे औसत वेग क्या होता है, उसे किस तरह रिप्रेजेंट करते हैं। Then हम आएंगे कि इन दोनों को ग्राफ में कैसे प्रदर्शित किया जा सकता है। चले, ओके, आ जाइए जरा। सबसे पहले ताक्षणिक वेग। ताक्षणिक वेग वो होता है जो क्या होता है, बहुत कम समय के लिए ज्ञात किया या बहुत कम समय में अभिक्रिया को संपन्न कर देता है। तो सबसे पहले परिभाषा, किसी समय पर अभिक्रिया के वेग को ताक्षणिक वेग कहते हैं, यानी वह बिंदु के रूप में होता है। एक बिंदु का निर्माण करते हैं, उसके सापेक्ष एक स्पर्श रेखा खींचते हैं और स्पर्श रेखा ढाल के सम क्या होती है, ढाल ही ताक्षणिक वेग होता है। मैं इस परिभाषा को आपको समझा देती हूँ। जैसे अपन यहाँ पर एक ग्राफ ले रहे हैं और अपने पास इस तरह से कोई ग्राफ आया है, राइट। अभिक्रिया जब संपन्न हो रही है तो अभिकारक उत्पाद में बदल रहे हैं, अभिकारक है ये और ये उत्पाद है, ठीक है, कोई बात नहीं। अभिकारक धीरे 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 किस तरफ आ रहे हैं, उत्पाद की ओर आ रहे हैं। अभी बाकी मैं कुछ नहीं बता रही हूँ, मैं एक जनरल कॉन्सेप्ट बता रही हूँ। तो बेटा देखो, यहाँ पर ढाल है, यानी यहाँ पर कोई भी बिंदु आप लें और उस पर एक स्पर्श रेखा आप खींच दें तो इस बिंदु पर आपका जो भी मान आता है वही मान क्या आएगा भाई, ताक्षणिक मान आएगा। बात क्लियर हो गई, बात समझ में भी आ गई होगी, सही है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो कहा कि अब इस ताक्षणिक वेग को क्या करोगे, अब वेग में तो अभिकारक भी होंगे या उत्पाद भी होगा और समय तो होगा जो होगा ही, सही है। तो कहा कि ताक्षणिक वेग में अपने को इसको del C upon del T, किसी भी परिवर्तन, कोई भी अभिकारक है उसकी सांद्रता समय के साथ बदल रही है और यहाँ पर आप क्या लग दें, लिमिट लगाते हैं। यानी मैं यूं कह दूं कि कोई भी अपने पास del C upon del T और यहां मैं लिख दूं क्या आगे लिमिट लगाकर T stand to zero, limit लगा दी है भाई। लिमिट, लिमिट का मतलब क्या है कि अगर मैं पांच मिनट में कोई अभिक्रिया संपन्न कराना चाह रही हूं तो वो अभिक्रिया पांच मिनट नहीं, विद इन टू सेकेंड हो रही है, तो मैं उन टू सेकेंड में ही एक बिंदु ऐसा लूंगी जहां पर मैं ये ज्ञात करूंगी कि अभिक्रिया में परिवर्तन कितना हुआ है, या यूं कह दूं अभिकारक या उत्पाद की सांद्रता में परिवर्तन दो सेकंड में कितना हुआ है। बात समझ में आ गई? तो हम इसे इस तरह भी लिख सकते हैं, इन्होंने लिखा है ना plus minus D C upon D T, ये मैंने अभी बताया था, ताक्षणिक में इस तरह से डिनोट किया जाता है। अगर बात समझ में आ गई है तो फटाफट जल्दी से लिखेंगे यस मैम। सेकंड आता है अब, अच्छा इसको इरेज करो तो दिखेगा। अपने पास एक रिएक्शन है बेटा, जिसे अपन इस तरह से लिख रहे हैं N two O five is equal to four N O two plus O two, clear. अब इसमें ताक्षणिक वेग तो अपन किसे लिखेंगे, D N two O five upon D T plus एक बटा चार D N O two del D T plus D N O two बटा डी टी। क्लियर? अभिकारक और उत्पाद, समय के साथ परिवर्तन की दर लिख दी। ये एक बटा दो क्यों लिख रहे हैं यहाँ पर, आगे क्यों लिख रहे हैं और बीच में बराबर क्यों है, ये मैं आगे आपको थोड़ा सा डिटेल में समझाऊंगी, इसलिए थोड़ा सा यहीं पर आपको धैर्य से समझो बस कि अभिक्रिया को इस तरह से रिप्रेजेंट किया जाता है, अभिकारक उत्पाद की सांद्रता बटा समय। क्लियर? बस इतना तो पता है ही कि डी क्यों लिख रहे हैं, क्योंकि ये ताक्षणिक है। चलते हैं आगे। अब है औसत वेग। औसत वेग का मतलब क्या? औसत वेग का मतलब होता है जो एक निर्धारित समय में अभिक्रिया पूर्ण हो रही है और वो ज्ञात किया जा सकता है। तो अभी परिभाषा आपके समय में एक निश्चित समय अंतराल में जो भी परिवर्तन होता है औसत वेग कहलाता है, या पदार्थों की सांद्रता में हुए परिवर्तन को औसत वेग कहते हैं। कोई दिक्कत नहीं है। माना डेल टी समय में जो परिवर्तन होता है उसे इस तरह से रिप्रेजेंट किया जाता है। यहाँ लिमिट की आवश्यकता नहीं, क्योंकि यहाँ पर समय इतना पर्याप्त है कि हम अभिक्रिया का वेग ज्ञात कर सकते हैं। और डेल से रिप्रेजेंट करने का तो पता है ही, मैंने समझा दिया था। उसके बाद कि चिन्ह के साथ साथ क्रियाफलों की सांद्रता में कमी और प्लस चिन्ह उत्पाद की सांद्रता में वृद्धि के को डिनोट करता है। क्या कह रहा है कि अगर आप अभिक्रिया लिख रहे हैं तो उस दौरान प्लस और माइनस लग रहा है तो प्लस का मतलब होता है अभिकारक जब उत्पाद में बदल रहा है तो उत्पाद में वृद्धि होती है तो हम प्लस लगाते हैं। अभिकारक में कमी होती है तो वहां हम उसे माइनस के द्वारा रिप्रेजेंट करते हैं। बात समझ में आई? चलते हैं आगे। अब देखो भाई, अब अपने पास अपन इसको ग्राफ से रिप्रेजेंट करते हैं तो उससे पहले ये बता रहे हैं कि कोई भी अभिक्रिया है उसको हम कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। चले आइए, माना एक अभिक्रिया है A is equal to R is equal to P। R क्या है? अभिकारक, P क्या है? उत्पाद। बदल गया। T1 समय में अभिकारक से उत्पाद जो बना है उसे हम R1, P1 और उत्पाद जब T2 समय में बन रहा हो तो अभिकारक और उत्पाद R2 है P2 होगा। ठीक, कोई दिक्कत नहीं। चले अब देखो, अगर समय में परिवर्तन कुछ ऐसे डेल टी को आप इस तरह डिनोट कर रहे हैं तो अभिकारक और उत्पाद अंतर तो है। ठीक, अब जरा ध्यान देंगे, ये तो बात समझ में आ गई। अगर यही चीज हम ताक्षणिक के लिए लिखें और यही हम औसत के लिए लिखें तो कैसे होगा, कैसे लिखोगे? ताक्षणिक बराबर हम जानते हैं कि क्या D R upon D T बराबर क्या, किसकी सांद्रता, अभिकारक की, R two minus R one upon T two minus T one, इसे अपन del R upon del T. यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं है, नहीं है ना? बता दो जल्दी अगर है तो, फटाफट कमेंट में लिख दो। नहीं है? आओ इधर आओ। यहां माइनस लिखा जाएगा। अब ये माइनस क्यों है बताती हूँ, पहले औसत वेग में चलते हैं तो ये ठीक है। इसको अभिकारक के रूप में इस तरह से लिखेंगे तो उत्पाद के रूप में del P upon del T, sorry D नहीं डी, अच्छा ठीक है, औसत में आ जाओ, औसत में लिखेंगे वही डी की जगह क्या लिख दोगे, अब क्या होगा भाई, अब आएगा आपका क्या, del R upon del T. अब ये डी का आदत हो गया तो डी लिखा जा रहा है, है ना। बस यही तो बातें हैं जिन पे ध्यान देना है। बराबर क्या आएगा, R two R one T two minus T one, reactant के लिए same is as similar as product के लिए, ठीक है। अब इसको कैसे लिखेंगे, इसको लिखेंगे अपन क्या, del R upon del T, वही आगे माइनस, और प्रोडक्ट में del P upon del T, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। यहां तक तो सबको समझ में आया, लेकिन बेटा यहां आगे माइनस लिखा जा रहा है और यहां पर प्लस लिखा जा रहा है ना, हाँ या ना, जल्दी बता दो, लिखा जा रहा है कि नहीं, लिखा जा रहा है कि नहीं भाई, जल्दी बता दो, लिखा जा रहा है ना, क्यों लिखा जा रहा है? अच्छा ध्यान दो, अगर अपन कोई रिएक्शन कर रहे हैं तो अपन रिएक्शन से, रिएक्टेंट से क्या बना रहे हैं, प्रोडक्ट। अगर आप प्रोडक्ट बना रहे हैं, ये पेन आज खुद ब खुद ही क्यों चल रहा है भाई, क्या हो गया, प्रोडक्ट, ठीक है। अब जब आपके पास 10 मोल रिएक्टेंट है, वहां पर 0 प्रोडक्ट है, यहाँ 8 तो यहाँ 2, यहाँ 4 तो यहाँ 4, यहाँ पर आपके पास 2 तो यहाँ कितना होगा 8, 2 और 8, मतलब अब धीरे धीरे रिएक्टेंट घट रहा है और प्रोडक्ट बढ़ रहा है। तो रिएक्टेंट के घटने की दर, इसलिए रिएक्टेंट पर माइनस, प्रोडक्ट के बढ़ने की दर इसलिए यहाँ पर प्लस का निशान लगा दिया जाता है। बात समझ में आई, क्लियर हो गई होगी, है ना, इसीलिए प्लस माइनस का निशान दिखाया गया है। तो प्रोडक्ट के आगे प्लस दिखाई दे रहा है और रिएक्टेंट के आगे बेटा क्या लिखाया जाता है, माइनस लगाया जाता है। क्लियर, ओके डन। इसको उतारेंगे ऐसे ही ताकि बात क्लियर हो जाए। अब चलते हैं आगे। अब इनको अपन ग्राफ के द्वारा देखेंगे, ग्राफ में इसे कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है, जरा देखें। पहला, अभिकारक और समय के साथ किस तरह रिप्रेजेंट किया जाता है, देखो जरा। यहाँ अगर आप बात करें आर वन are to की, है ना, वहीं पर मैं एक चीज और यहाँ पर बता देती हूँ ताकि बात आपकी क्लियर हो जाए। मैं थोड़ा सा कलर चेंज करके यहाँ पर लिखना चाहूंगी। अच्छा, ये तो दिखेगा नहीं मेरे बच्चों को, तो यहाँ पर क्या करें, अगर अपन ब्लू कलर से लिख लें, ब्लू से लिख लेते हैं, आ जाओ, ये दिया यहाँ पर, ठीक, और यहाँ पर भी ऐसा किया जा सकता है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अगर अपन यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर इन दोनों के बीच में जो समय जा रहा है, रिएक्टेंट जो अपने पास आर वन है और are to है, तो ये चीज ये बता रही है कि यहाँ पर आराम से अभिक्रिया हो रही है, कोई दिक्कत नहीं है। तो वो वेग कौन सा होगा आपका, औसत वेग। यस और नो, जिसे अपन क्या लिखेंगे, क्या लिखेंगे भाई, डेल क्या R two minus R one बटा T two minus T one. हाँ या ना, बात समझ में आई? जिसे हम कैसे लिख सकते हैं, del R upon del T, पर निशान क्या होगा आगे, माइनस का। और क्यों होगा, क्योंकि आर वन ज्यादा है are to कम है, तो यहाँ पर R two minus I R one होना चाहिए था, लेकिन are to में से क्या जा रहा है, ये तो है कम मात्रा में और ये है ज्यादा, तो जो ज्यादा है वो किसमें है, माइनस में, इसलिए आगे क्या लगाया, माइनस। बात समझ में आ गई, ठीक है। अब चलते हैं हम आगे। अब हम आ रहे हैं इस तरह ढलान पर। ये जो ढाल है यहाँ पर रफ्तार पकड़ लेता है वेग, इतना तेजी से गति करता है कि हम लोग उसको क्या नहीं कर सकते, नोट ही नहीं कर सकते। जब ढाल पर कोई वेग ज्ञात करना है तो हम उसे लिखते हैं ताक्षणिक वेग। यस और नो बच्चों, तो हम इसको लिखेंगे डी, हाँ या ना, डी क्या, अब लिख दिया D R upon D T, और निशान तो वही माइनस का ही लगना है। यस और नो, जल्दी से बता दो, बात समझ में आ गई होगी। ये टॉपिक क्लियर हो गया ना अभिकारक के संदर्भ में, माइनस निशान भी समझ में आ गया और ये बात भी समझ में आ गई। अब चलते हैं उत्पाद के संबंध में। उत्पाद में क्या कह रहा है, सिमिलरली यहां पर बात की जा रही है। अब यदि बात यहां पर आ जाए, तो अपन देखते हैं कि यहाँ पर जो ढाल आ रही है वो क्या ज्ञात करेगी। ये जो ढलान है, यहाँ जो अंतर आएगा वो क्या होगा बेटा? ताक्षणिक। और यहाँ जो आएगा, यहाँ पर जो वैल्यू आएगी वो क्या होगी? औसत। हाँ या ना? औसत वेग। हाँ या ना? जल्दी बताओ। तो ताक्षणिक में क्या लिखोगे आप लोग? वही प्रोडक्ट है ना, तो अब लिखेंगे dp upon D T R बराबर, और वहीं पर औसत में लिखेंगे हम क्या? D del sorry del P upon del T. बात समझ में आ गई है तो फटाफट यस मैम लिखेंगे। क्लियर हो गया टॉपिक? बात बिल्कुल क्लियर हो जानी चाहिए। ओके, चले आइए आप चलते हैं आगे। अब अपन देखते हैं कि अपने पास जो अभिक्रिया दर है उसका प्रदर्शन कैसे होता है। बेटा अभिक्रिया दर को हम किस प्रकार से प्रदर्शित करते हैं? क्लियर? मान लो अपने पास, सॉरी, मान लो अपने पास क्या है बेटा, एक अभिक्रिया है, ठीक है। अपने पास एक अभिक्रिया है A is equal to B, ठीक। अब अभिक्रिया दर है, दर का मतलब समय के साथ परिवर्तन हो रहा है। समय के साथ क्या हो रहा है भाई बच्चों? समय के साथ परिवर्तन, ठीक है, परिवर्तन हो रहा है। तो ए जो है वो घटेगा या विलुप्त होगा और बी बनेगा, ठीक है, यहां तक तो क्लियर है। जब भी आप किसी अभिक्रिया दर को लिखेंगे तो समय के साथ जो परिवर्तन है वो आपको अभिकारक और समय को इस तरह से लिखना है। साथ ही इनके ऊपर जो इनकी सांद्रताओं की क्या है, घात है, वो हमेशा कहाँ लिखी जाती है? आगे। क्योंकि जब भी आप किसी अभिक्रिया को लिखते हैं, अभिक्रिया दर को प्रदर्शित करते हैं, तो वो अभिक्रिया के जो अणु हैं वो उस एक मोल में उपस्थित होते हैं। जैसे अपन यूं कहें कि टू ए से बी बना तो ए के जितने मोल हैं उसमें उसका दूसरा अंश उपस्थित है। ये स्टोइकियोमेट्रिक गुणांक ही तो होता है, यस और नो। तो ए की जो मात्रा है उसकी टोटल मात्रा में इसका इतना अंश है, तो हमेशा आपको मानना है ए की मात्रा एक है, उसमें उसका दूसरा भाग उपस्थित है, दो भाग उपस्थित है, तो एक बटा दो से रिप्रेजेंट कर दिया। बात समझ में आई? लेकिन जब आप दर नियम लिखते हैं तो ऐसा रिप्रेजेंटेशन नहीं होगा, केवल अभिक्रिया दर में ही ऐसा होता है, क्योंकि आप समय के साथ उसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं। क्लियर बेटा, बात समझ में आ गई है? तो ये तो होगी ठीक बात। अब अपन ने लिख दिया कि अपने पास two A is equal to B, तो अपन किसे रिप्रेजेंट करेंगे? तो हम कहेंगे ए के, अच्छा टू मत लिखो अभी, कंफ्यूज नहीं होना, ए के संदर्भ में बी के संदर्भ में, ठीक है। ए के संदर्भ में क्या, del A upon del T, ठीक है, लेकिन इसके आगे क्या रहेगा, minus del B upon del T, लेकिन इसके आगे क्या नहीं लगेगा, माइनस। क्यों? इसके आगे लगेगा प्लस, क्योंकि ये उत्पाद है और ये, सॉरी, ये अभिकारक है और ये उत्पाद है, यानी इसके विलुप्त होने की दर है और इसके बनने की दर है, ठीक है। एक और आप सब बताएंगे, two A plus B is equal to five C, एक रिएक्शन है, इसको प्रदर्शित करके बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी कैसे लिखोगे सभी बच्चे। हम लिखेंगे ए के विलुप्त होने की दर बराबर क्या, आर तो होगा ही होगा, बराबर del A upon del T, लेकिन आगे क्या लिखा हुआ है, दो, तो एक बटा दो आगे ऋणात्मक बराबर क्या, del B upon del T minus बराबर del C upon del T पर डेल क्या, वहां क्या लिखा है, पांच। बात समझ में आ गई, टॉपिक क्लियर हो गया। इस तरह से लिखना, यानी जितनी अभिक्रिया में अभिकारक और उत्पाद होंगे वो परस्पर बराबर होंगे। जितनी अभिक्रिया उतने उत्पाद, जितना अभिकारक घटेगा उतना उत्पाद बढ़ेगा। इसीलिए इन सबको बराबर करके लिखा जाता है। क्लियर? बात समझ में आ गई? फटाफट यस मैम लिखेंगे और इसको उतारेंगे जल्दी से जल्दी। चलो अब आपके सामने क्वेश्चन है भाई, three A plus two B is equal to five C plus two D. यदि बी के विलुप्त होने की दर इतने मोल पर लीटर पर मिनट है तो ए के विलोपन तथा सी के बनने की दर ज्ञात कीजिए। ठीक है, कोई दिक्कत है तो बताओ। सबसे पहले क्या करोगे? सबसे पहले अभिक्रिया दर का प्रदर्शन करो भाई। अभिक्रिया दर का प्रदर्शन किस तरह से लिखी जाएगी, आओ लिख देते हैं। क्या है अभिक्रिया? R is equal to minus एक बट्टा तीन del A upon del T बराबर बी के लिए क्या लिखा है, माइनस एक बटा दो del B upon del T, वहीं बराबर एक बटा पांच del C upon del T बराबर, यही लिख देती हूँ, बराबर one upon two, one upon two del D upon del T. कोई दिक्कत? हाँ या ना? नहीं। जितने अभिकारक हैं, जितना उनमें परिवर्तन उतना ही उत्पाद में परिवर्तन, कोई दिक्कत नहीं। अब कह रहा है, अगर ये कह रहा है कि बी के विलुप्त होने की दर, यानी कि बेटा ध्यान देना, इसकी वैल्यू में केवल इसका मान दिया गया है, ठीक, यानी कि del B upon del T का मान दिया है one point four mole litre inverse minute inverse दिया हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है, यहां तक तो क्लियर है, टॉपिक समझ में भी आ गया। क्या पूछ रहा है कि ये तो आपके विलुप्त होने की दर है, तो बताओ ए के विलुप्त होने की दर क्या होगी और सी के बनने की दर क्या होगी। सही है, तो सबसे पहले हम इन दोनों को, ये दोनों बराबर है तो बराबर लिख लेते हैं। क्या माइनस एक बटा तीन del A upon del T. Yes और नो फटाफट बताओ। बराबर माइनस एक बटा दो del B upon del. इसकी वैल्यू कितनी दी है? एक पॉइंट फोर, वन पॉइंट फोर, एक बटा दो गुणा में, और यहाँ माइनस का एक बटा तीन, हाँ या ना, गुणा del A upon del T. जल्दी बताओ बच्चों, दे दी तो हम यहाँ पर क्या आएगा मान 0.7, माइनस से माइनस तो कट हो गया, 0.7, और यहाँ क्या बचा हुआ है तीन, एक बटा तीन del A upon del T. ठीक, अब इस तीन को इधर ले आओ तो del A upon del T की वैल्यू कितनी आ जाएगी 2.1 mole litre inverse minute inverse. Yes और नो जल्दी बताएंगे सभी बच्चे। क्लियर हो गया हाँ या ना, कमेंट में लिखेंगे। चलो जी चलो, क्लियर, ये तो बात समझ में आ गई। अब ये कह रहा है सी के बनने की दर, तो आओ भाई बी के विलुप्त होने की दर कितनी है, बराबर तो इसके ही होगा एक बटा पांच del del C upon upon del T. ठीक है, बात समझ में आ गई। इसकी वैल्यू दी है वन अपॉन टू माइनस में है गुणा एक पॉइंट चार बराबर एक बटा पांच del C upon del T. ठीक है, अगर ये यहां से इस तरफ, यहां से तो कट हो गया तो zero point seven is equal to one point upon five del C upon del T. इसको इधर ले जाओ, कितना आया zero point seven into five del C upon del T, right. इधर लगा दो माइनस का निशान, माइनस नहीं प्लस ही होगा, माइनस कैसे लगा दो, three point five mole per litre per minute del C upon del T. बात समझ में आ गई होगी, क्लियर हो गया, टॉपिक समझ में आया, क्वेश्चन भी करके देख लिया है। तो ये था आपका अभिक्रिया दर को प्रदर्शित करने का तरीका कि इस तरह से प्रदर्शित किया जाता है। और क्वेश्चन जब आता है कि वेग, अभिक्रिया का वेग बताओ, यानी वो कितने समय में कितना दूरी, कितनी रिएक्शन तय हो जाती है, कौन सा रिएक्टेंट कितना उत्पाद बना देता है। क्लियर? तभी अपन इस चीज को क्या कर सकते हैं, समझ सकते हैं। अगर नहीं तो फिर कंफ्यूजन होता चला जाता है, वो नहीं चाहिए। समय अगर अभिक्रिया का वेग पूछ लिया समय के साथ तो इस तरह से लिखना है, और दर नियम तो वो केवल अभिक्रिया की सांद्र, अभिकारकों की सांद्रता पर निर्भर करता है, वहां पर इस तरह से रिप्रेजेंटेशन नहीं हो। क्लियर? चलें आगे, आ जाइए जी। अब चलते हैं हम आगे। वेग नियम या दर नियम या अभिक्रिया वेग का नियम, वेग व्यंजक भी कहते हैं। अच्छा, वेग नियम क्या होगा? जब किसी अभिक्रिया का वेग अभिकारकों की सांद्रता के क्या हो, समानुपाती हो, तो उसे अभिक्रिया वेग या वेग नियम कहते हैं। चलें, चलिए जी। वह गणितीय व्यंजक जो अभिकारकों की मोलर सांद्रता पर निर्भर करता है, उत्पाद नहीं, केवल अभिकारक, राइट, उनकी सांद्रता पर यदि निर्भर कर रहा है तो वो दर नियम है। इसको ऐसे भी बोल सकते हैं, किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में अभिक्रिया का वेग अभिकारकों की सांद्रताओं के सक्रिय द्रव्यमान के स्टोइकियोमेट्रिक घातांक के समानुपाती होता है। बात समझ में कैसे? आर बराबर सदैव क्या लिखा जाएगा? अभिकारकों का सक्रिय द्रव्यमान का स्टोइकियोमेट्रिक घातांक के क्या होता है, समानुपाती होता है। बात समझ में आई? स्टोइकियोमेट्रिक घातांक सब जानते हैं, इलेवन में पढ़ के आए। अभिक्रिया को संतुलित करने के लिए उनके आगे लिखे जाने वाले अंक स्टोइकियोमेट्रिक घातांक कहलाते हैं। राइट, बात समझ में आ गई होगी, टॉपिक क्लियर हो गया क्या पढ़ने वाले हैं। अब चलते हैं आगे। तो भाई कह रहा है अभिकारक में अभिक्रिया में अभिकारक ये रहे, उत्पाद लिखा नहीं गया है क्योंकि हमें उत्पाद की आवश्यकता भी नहीं है। हम अब पढ़ रहे हैं वेग नियम, हम अभिक्रिया दर प्रदर्शित नहीं कर रहे हैं। क्लियर? तो इसको इस तरह से रिप्रेजेंट करेंगे, वेग रेट are समानुपाती ए की घात एक्स बी की घात वाई, ये वेग नियम है। यदि आप इस समानुपाती स्थिरांक को हटा दें, उसकी जगह के लगा दें, तो वो वेग व्यंजक कहलाता है। कई बार पूछेगा वेग व्यंजक बताओ, तो वेग व्यंजक यानी के का मान पूछ रहा है भाई। क्लियर? बात समझ में आ गई होगी। इसे वेग स्थिरांक या विशिष्ट अभिक्रिया वेग भी कहते हैं। चलते हैं आगे। ये तो हो गया वेग नियम, बात समझ में आ गई होगी। इतना ध्यान देना, केवल ये अभिकारकों के सक्रिय द्रव्यमान के स्टोइकियोमेट्रिक घातांक के समानुपाती होता है। क्लियर? चलते हैं आगे।
अगर आपको वेग स्थिरांक या विशिष्ट अभिक्रिया वेग निकालना है तो अपन उसको कैसे निकालेंगे? अपने पास तो मोल पर लीटर पर मिनट है ही, पर फिर भी कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? अगर आप इसको अभिकारक दोनों को एक मोल मान लें तो इनकी वैल्यू एक एक हो जाएगी और अभिक्रिया का जो वेग है या यूं कहूं जो वेग नियम है वही वेग व्यंजक के बराबर हो जाता है। तो कहा अभिक्रिया का वेग स्थिरांक विशिष्ट अभिक्रिया वेग उस समय अभिक्रिया के वेग के बराबर हो जाता है जब प्रत्येक अभिकारक की सांद्रता इकाई हो जाती है। क्लियर? बात समझ में आ गई होगी। चलते हैं आगे फटाफट देखो। अब अपन देखते हैं कि अपने पास जो वेग व्यंजक है के, उसको अपन उसकी इकाई क्या होगी, उसको के परसेंट कैसे उसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो कहा कि अपने पास कोई अभिक्रिया है, क्या है? ए बी सी और उत्पाद, ठीक है, यहां लिख दिया ए बी और सी, ठीक है। तो अपन देखते हैं कि अपने पास ये वेग व्यंजक निकालना है, अपने वेग व्यंजक की इकाई निकालनी है। तो अपन देखते हैं कि अभिक्रिया का जो वेग होता है वो किसके समानुपाती होता है? अभिकारकों के समानुपाती होता है, हाँ या ना? तो अपन इसको लिख देते हैं कि आर बराबर क्या लिखेंगे, बराबर ए का सांद्रता, बी की सांद्रता, सी की सांद्रता, ठीक। यहाँ पर लिख दिया क्या, यहाँ के तो आएगा ही, यहाँ ए बी और सी, ठीक है। ये स्थिरांक है, इसको इकाई मान सकते हैं, तो अपन के बराबर स्थिरांक है तो एक मान के छोड़ देते हैं एक बार। आर बराबर क्या, अभिक्रिया का वेग क्या होता है? सांद्रता बटा समय। मान लो कि इन तीनों की सांद्रताएं भी समान है, तो हम लिखेंगे सांद्रता घातांक A plus B plus G, जिसका बेस एक समान होता है उनकी घातें हमेशा जुड़ जाती है। सही है? आओ आओ आओ, अब चलते हैं अपन आगे। अगर अपने को वेग व्यंजक जो के है उसकी वैल्यू अपने को निकालनी है, उसका मान यदि निकालना है, तो अपन क्या लिखेंगे यहाँ? अब अपन यहाँ पर इस सांद्रता को उधर ले जाते हैं, तो सांद्रता बटा सांद्रता, A plus B plus C बटा समय बराबर के। क्लियर? यहां तक कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब सांद्रता और हमने क्या लिख दिया, ए प्लस सी, तो क्या हम इसे लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं हम, के बराबर क्या लिख सकते हैं, सांद्रता की घात one minus A plus B plus C बटा समय। यस और नो, हाँ या ना? सांद्रता की इकाई क्या होती है, मोल बटा लीटर घात क्या आएगा, one minus A plus B plus C. यहां तक क्लियर? और यहां लिख सकते हैं बट्टे में सेकेंड या मिनट, जो भी, अभी सेकेंड ही चलेगा। अब बच्चों अपन इसको ऐसे लिख सकते हैं क्या, mole one minus A plus B plus C litre A plus B plus C minus one second inverse. हाँ या ना, यस और नो, जल्दी बताएंगे। यहां तक सबको क्लियर हो जाना चाहिए। अब बेटा जो A plus B plus C है, जो स्टोइकियोमेट्रिक गुणांक है, वो ये निर्धारित करेगा कि अभिक्रिया में अभिकारक कितने होंगे, तो उसे हम एक नाम से रिप्रेजेंट करते हैं, अभिक्रिया की कोटि। क्या कहते हैं, अभिक्रिया की कोटि, यानी उसके अंदर अभिकारक जो हैं वो कितनी सांद्रता में भाग लेते हैं, राइट। उसी के आधार पर हम लोग उसे प्रथम कोटि, शून्य कोटि, द्वितीय कोटि के रूप में रिप्रेजेंट करते हैं। तो आपके पास जो वेग व्यंजक है उसका मात्रक या इकाई क्या आती है, mole one minus A plus B plus C litre A plus B plus C minus one second inverse. Yes और नो, जल्दी से लिखेंगे, फटाफट बताएंगे कि आपको बात समझ में आ गई है। यस मैम, ओके, चलते हैं आगे। अब ये कह रहा है, अगली पॉइंट आ गया अभिक्रिया की कोटि। A plus B plus C का मान निकाल कर ही हम बताएंगे कि अभिक्रिया की कोटि क्या होनी चाहिए। तो सबसे पहले अभिक्रिया की कोटि क्या होती है, अभिकारकों की सांद्रता के पदों घातों के रूप में व्यक्त करना ही उसकी कोटि कहलाती है। बता चुकी हूं मैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो वेग नियम से दर बराबर लिख दिया, तो बताओ भाई कोटि क्या होगी, घातांकों का योग, x plus Y, हाँ या ना, x plus Y, यहाँ पर n जो है अभिक्रिया की कोटि होगी। ठीक, चलते हैं आगे।
मानो यदि अभिकारक ये और उत्पाद ये है तो आर एक्स प्लस वाई अभिक्रिया कोटि यहाँ पर एन, एन की वैल्यू एक, जीरो, दो, तीन, चार भी हो सकती है। शून्य है तो शून्य कोटि, प्रथम कोटि, द्वितीय कोटि के मान इस प्रकार प्राप्त किए जा सकते हैं। चलते हैं आगे। शून्य कोटि कब होगी? जब अपने पास इसकी वैल्यू क्या होगी, अपन ने देखा था ना अभी, अपन ने क्या देखा था, के बराबर क्या, अपने पास अभिकारक की सांद्रता क्या आ रही थी, अगर अपने पास मोल, अच्छा वो तो इकाई है, चलो इकाई नहीं, पहले कोटि को डायरेक्टली देख लेते हैं, कोटि इसकी इकाई जो है वो बाद में देखेंगे। तो कहा कि अपने पास आर बराबर के यदि अभिकारक का घातांक क्या हो, अभिकारक का घातांक यदि शून्य हो तो वो शून्य कोटि अभिक्रिया, और इसकी इकाई, इसकी यूनिट क्या आएगी, तो जरा ध्यान देंगे, इसकी यूनिट हम लिखते हैं mole one minus A plus B plus C litre A plus B plus C minus one second inverse. बेटा मोल रिएक्टेंट की सांद्रता कितनी है, mole one minus zero litre zero minus one second inverse. तो यहाँ क्या आएगा, mole litre inverse second inverse. Yes और नो, बात क्लियर हो गई। तो ये शून्य कोटि अभिक्रिया है। तो अपन अगर शून्य कोटि है तो ये बात आ गई के बराबर ए मात्रक mole litre inverse second inverse, निकाल के दिखा दिया, बात समझ में आ गई। अगर प्रथम कोटि हो तो अभिक्रिया अभिकारक की सांद्रता क्या हो, इकाई घात के समानुपाती हो, तो उसे प्रथम कोटि अभिक्रिया कहते हैं, जिसे अपन इस प्रकार से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। एन की जगह वन लिखोगे और इसका मात्रक सेकंड। कैसे आया, हम सब जानते हैं कि mole one minus A plus B plus C litre A plus B plus C minus one second inverse, mole one minus one litre one minus one second inverse. किसी घात जीरो होती है तो उसकी वैल्यू कितनी होती है, वन ही तो होती है, तो वन आएगा और ये सेकंड, तो केवल क्या बचेगा, सेकंड इनवर्स। बात समझ में आ गई होगी कि कोटियां कैसे ज्ञात की जाती है, और आपको यदि कोई अभिक्रिया देकर सीधा डायरेक्ट कोटि पूछे तो वो भी हमें ज्ञात कर सकते हैं। कैसे, अभिक्रिया कोटि सदैव अभिकारकों की सांद्रताओं के घातांकों के योग के बराबर होती है, राइट। यानी अपन ये लिख सकते हैं कि अपने पास यदि ये हो कि अपन लिख दें ए अभिक्रिया का वेग के, ये लिख दो आर बराबर अपने पास हो के एक की सांद्रता वन बाई टू, बी की सांद्रता वन बाई टू है, तो बताओ अभिक्रिया की कोटि क्या होगी? तो अभिक्रिया की कोटि क्या होगी भाई? X प्लस वाई लिखते हो ना आप, तो क्या लिखेंगे आप? एक बटा दो प्लस एक बटा दो कितना आई कोटि? यस और ये अभिक्रिया जो है वह प्रथम कोटि की अभिक्रिया होती है। शायद बात समझ में आ गई होगी। अब तक जो मैंने पढ़ाया है वो अच्छे से नोट्स बनाना ताकि बात क्लियर हो जाए। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले अपन कोटि क्या होती है, आणविकता क्या होती है। कोटि तो हम जान चुके हैं कि कोई भी अभिक्रिया जो होती है वो अभिक्रिया अभिक्रिया का वेग अभिकारकों की सांद्रता के स्टोइकियोमेट्रिक गुणांक के समानुपाती होता है, राइट। अब अपन शुरू करेंगे। अपन सबसे पहले देखेंगे क्या कि अभिक्रिया की आणविकता जो है वो क्या होती है, राइट। आणविकता क्या होती है तो बताया गया है कि रासायनिक अभिक्रिया को संपन्न कराने के लिए उन क्रियाकारी स्पीसीज की संख्या जिनका एक साथ टकराना आवश्यक है, अभिक्रिया की आणविकता कहलाती है। अभिक्रिया की आणविकता किसे कहते हैं, बात समझ में आ जानी चाहिए कि रासायनिक अभिक्रिया में जितने अभिकारक भाग लेते हैं, राइट। कोटि और आणविकता में अंतर भी अभी बात करेंगे, लेकिन आणविकता केवल अभिकारकों की संख्या पर कोटि नहीं होती, संख्या पर निर्भर नहीं करती। संख्या जो अभिकारकों की है उनकी सांद्रता के स्टोइकियोमेट्रिक घातांक पर निर्भर करती है, वो कोटि होती है। ठीक है, बात समझ में आई। तो अब आणविकता और कोटि में अगर आपको इसका एग्जाम्पल चाहिए तो वो अभी अंतर में देखेंगे, राइट। चलते हैं आगे। तो सबसे पहले अभिक्रिया की आणविकता और अभिक्रिया की कोटि। सबसे पहले आणविकता जो होती है वो एक सैद्धांतिक मान है, यानी कि थियोरेटिकल वैल्यू है। जैसे दो अभिकारक भाग लेंगे, उत्पाद बनाएंगे ही, एक उत्पाद बनेगा, राइट। पर कोटि एक प्रायोगिक वैल्यू है। अभिक्रिया ने, किसी भी अभिक्रिया में अभिकारकों ने अभिक्रिया की तो कितनी मात्रा में हुई, तो वो कोटि थी, उनकी सांद्रता कितनी है, राइट। बात समझ में आई। तो कोटि ये होती है। तो ये लिखा है ना, प्रायोगिक मान जिसका वेग समीकरण अभिकारकों की सांद्रताओं के घातों के योग के बराबर होता है, राइट। चलते हैं आगे। इनका मान शून्य नहीं हो सकता कभी भी। आणविकता तो अभिकारक अगर हुए ही नहीं, अगर अभिकारक हुए ही नहीं तो क्या अभिक्रिया होगी? पॉसिबल है अभिक्रिया होना? जल्दी बताओ कमेंट में, यस और नो। नहीं है। अभिकारक के बिना अभिक्रिया कैसे संभव है भाई? नहीं हो सकता, राइट। तो अब अगला इसमें देखते हैं, इसके मान तो शून्य भी हो सकता है कि घातांक किसी की भी शून्य हो सकती है।
मान सदैव एक पूर्ण संख्या होती है, एक दो तीन चार, राइट। लेकिन कोटि घातांक तो भिन्नात्मक हो सकते हैं, उनका योग भी भिन्नात्मक हो सकता है, हो सकता है, पॉसिबल है, तो कोटि भिन्नात्मक हो सकती है, पूर्ण संख्या भी हो सकती है, ऐसा नहीं, पर भिन्नात्मक भी हो सकती है। सदैव धनात्मक होता है और इनका मान धनात्मक ऋणात्मक दोनों प्रकार का हो सकता है, राइट। अब आइए एग्जाम्पल की ओर, ये लिख रहे हैं ना, जैसे क्या लिखा है, एस्टर की रिएक्शन जल के साथ कराने पर एसिटिक अम्ल और अल्कोहल बनता है। इसमें जल के सांद्रता में कोई परिवर्तन नहीं आता, अतः अभिक्रियाई कोटि एक है। यानी कहने का मतलब है कि आप यदि यहाँ पर देखेंगे तो ये इस तरह की आणविकता है कि इस पर एक ही इसका अभिकारक भाग ले रहा है, इनमें जल के अणुओं में परिवर्तन नहीं होता है, ऐसा कभी नहीं हो सकता। ध्यान देना, क्या नहीं हो सकता कि अपन कोई अभिक्रिया कराते हैं, जैसे ए प्लस बी है ना, ए प्लस बी से सी बना दिया, ठीक। जब ए प्लस बी से आप सी बना रहे हो तो ऐसा कभी नहीं हो सकता कि ए और बी की सांद्रता में परिवर्तन ना आए या मात्रा में परिवर्तन ना आए। परिवर्तन तो आएगा, मात्रा में परिवर्तन तो आएगा, आएगा कि नहीं जल्दी बताओ। मात्राओं में परिवर्तन तो आएगा, आएगा ना। हाँ, जब मात्रा में परिवर्तन आता है, मात्रा लिख देती हूँ, सांद्रता में फिर कंफ्यूज हो जाओगे, तो मात्रा में परिवर्तन आया तब तो ये दोनों अभिकारक हो गए, भाग ले रहे हैं तो आणविकता कितनी होगी, दो। लेकिन अगर किसी अभिक्रिया में ए तो बदल रहा है पर बी स्थिर है, तो बताओ इसकी आणविकता कितनी होगी, तब इसकी आणविकता एक होगी। यस और नो? हाँ या ना, जल्दी बताएंगे कमेंट में। यस मैम, ओके। अब चलता है कोटि में। कोटि में कहा कि एक एक अणु भाग ले रहे हैं, अतः इसकी आणविकता क्या होगी, दो होगी। अगर आप में अभिकारक की बात करें, केवल अभिकारक की, तो अभिकारक कितने हैं, दो है तो दो ना। जब ये बदल नहीं रहा है तो हम उसको क्या कह सकते हैं, कोटि एक। लेकिन जब ये बदल नहीं, जब अपन केवल और केवल अभिकारक की बात करें तो वहां पर आणविकता क्या आएगी, दो आएगी। बात समझ में आ गई? एक्चुअली एग्जाम्पल को आप ऐसे लिख सकते हैं, इसका ये है, इसका ये है, ठीक, कोई दिक्कत नहीं है। आणविकता में केवल अभिकारक की संख्या देखते हैं, इतनी मात्रा है, नथिंग, नथिंग टू वरी, कि अपने को देखना ही नहीं है। लेकिन जैसे ही आपने किस में आया, कोटि में आ गए, तो कोटि में हम देखेंगे कि वहां पर अभिकारक की सांद्रता या मात्रा में जो परिवर्तन हो रहा है, जो नहीं परिवर्तित हो रहे हैं वो स्थिर है, तो केवल एक बदल रहा है तो कोटि कितनी होगी, एक होगी। बात समझ में आ गई, क्लियर हो गया टॉपिक, डन। चलते हैं आगे। अब चलते हैं अपन, अब करते हैं शून्य कोटि अभिक्रिया के लिए समाकलित वेग समीकरण।
शून्य कोटि अभिक्रिया क्या होती है? सबसे पहले तो वो शून्य कोटि अभिक्रिया क्या होती है? वे अभिक्रियाएं, वे अभिक्रिया जिनमें जिनमें अभिक्रिया का वेग, अभिक्रिया का वेग अभिकारकों की, अभिकारकों की सांद्रता के, सांद्रता के शून्य घात के समानुपाती होता है, शून्य घात के समानुपाती होता है। सही बात है, हाँ या ना? समानुपाती होता है। डन, बात समझ में। यानी कि अभिक्रिया का वेग क्या होता है? अभिकारक के शून्य घात के समानुपाती होता है। डन। यानी कि अभिक्रिया का वेग जो है वो अभिकारक की सांद्रता के अगर जीरो घात के बराबर है तो इसकी वैल्यू तो एक हो गई, यानी परिवर्तन हो ही नहीं रहा है। तो कहा कि यहाँ पर आ गया के इंटू एक, तो के आ गया, यानी स्थिर हो गई वैल्यू। तो यानी शून्य कोटि अभिक्रिया में अभिक्रिया का वेग अभिकारकों की सांद्रता पर निर्भर है। क्या नहीं करता भाई, क्या नहीं करता? निर्भर है नहीं करता। यस और नो? निर्भर नहीं करता। डन, बात समझ में आ गई सभी बच्चों को, क्लियर हो गई बात। इसका एक एग्जाम्पल मैं बताती हूँ ताकि आपको क्लियरली समझ में आए। क्या आपने एक पात्र लिया, जरा ध्यान देंगे सभी बच्चे, और उसमें एक कांच की यू आकार की नली उल्टी लगा दी, ठीक। और अपन अब देख रहे हैं कि अपने पास क्या है, अपन ने इस पानी में H2 और Cl2 डाल दिया, डाल दिया। ये H2 और Cl2 पानी के अंदर गए, आपस में मिले, HCl, HCl पानी में घुलने लगी और कीप में या नली में पानी का स्तर ऊपर उठने लगा, ऊपर उठने लगा, ऊपर उठने लगा। इसका मतलब ये चीज ये बता रही है कि H2 और Cl2 जो है वो पानी में HCl के रूप में घुल रहे हैं, यानी H2 और Cl2 आपने जो डाली थी वो HCl का फॉर्मेशन करेगी, क्योंकि अकेली H2 और Cl2 पानी में डिसॉल्व नहीं है, HCl पानी में घुल रहा है और उससे पानी का आयतन जो है वो बढ़ रहा है, ठीक, ऊपर चढ़ गया। यानी अब हमने क्या देखा, फिर हमने प्रयोग किया तो हमने जो HCl इसके अंदर घुली हुई देखी उसकी मात्रा हमें एक प्राप्त हुई, ठीक, एक मोल प्राप्त हुई। तो इसका मतलब अपने पास क्या था, अपने पास H2 था, Cl2 था और अपने पास HCl बना। बनना तो दो मोल चाहिए था, लेकिन बना कितना, एक मोल। इसका मतलब आधा H2 आधा Cl2। Yes और नो बच्चों, हाँ या ना? भाई जब दोनों है एक एक मोल, तो ये अगर आधा आधा लो तो एक ही मोल बनेगा ना। तो कहा गया कि ये आधा ही बचा हुआ है, किसके अंदर, किसके अंदर, इस सॉल्यूशन के अंदर। अब ये आधे आधे मोल अलग अलग दिखाई दे रहे हैं, यानी जब हमने H2 और Cl2 को देखा तो वहां पर आधा आधा मोल दिखा और यहाँ पर एक मोल HCl दिखा। इसका मतलब जितने H2 और Cl2 के मोल कंज्यूम हुए उतने मोल HCl के रूप में हमें प्राप्त हो गए, यानी सांद्रता में नो चेंज, राइट। बात समझ में आ गई होगी। इसलिए कहा गया कि अगर आप क्या कर रहे हैं, अगर आप शून्य कोटि अभिक्रिया पढ़ रहे हैं तो ये हमेशा इकाई घात के समान, शून्य घात के समानुपाती होती है और ये अभिकारक की सांद्रता पर निर्भर नहीं करती है। बात समझ में आई? और ये अभिक्रिया जो मैंने अभी समझाई है ये हमेशा ताप की उपस्थिति में संपन्न होती है, या यूं कहूं कि ये अभिक्रिया हमेशा उत्प्रेरक की उपस्थिति में ही संपन्न होती है, बिना उत्प्रेरक ये अभिक्रिया देखना संभव नहीं है। बात समझ में आ गई, क्लियर हो गई? क्यों है ऐसा? क्योंकि मैं लिख देती हूं आगे, क्यों है ऐसा, क्योंकि अपने पास में अपन ने जो देखा उसमें ये सीन था कि उत्प्रेरक चाहिए, जैसे H2 plus Cl2 is equal to H mu is equal to 2HCl, right? Yes, तो ये 2HCl है। तो यहाँ पर जब अभिक्रिया हुई तो वो उत्प्रेरक की उपस्थिति में हुई, और जब भी कोई अभिक्रिया उत्प्रेरक की उपस्थिति में होती है तो वहां पर अभिकारक की सांद्रता में कोई परिवर्तन नहीं आता है, नो चेंज। क्लियर? और वो चेंज क्यों नहीं होता? क्योंकि उत्प्रेरक की जो सतह होती है उस पर निश्चित अणु ही अभिकारक के क्या कर सकते हैं, आ सकते हैं, निश्चित मात्रा में ही, निश्चित मात्रा में ही क्रियाकारक के अणु भाग ले सकते हैं, उसकी सतह पर आ सकते हैं। क्लियर? बात समझ में आ गई? इसीलिए अभिक्रिया का जो वेग है वो किस पर निर्भर नहीं करता? अभिकारक की सांद्रता पर निर्भर नहीं करता है। बात समझ में आ गई? सभी बच्चों को टॉपिक क्लियर हो चुका है। डन। तो अब अपन क्या करते हैं, अपने ने ये चीज तो क्लियर कर ली, ये बात भी आपको बिल्कुल समझ में आ गई, तो फटाफट उतारेंगे जल्दी से, एक मिनट में उतार लिया। ओके जी, ओके, चलो आगे। यस, चलते हैं आगे। इसको भी उतार लो, उतार लो जल्दी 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 उतारो फटाफट, ताकि मैं आगे बढ़ सकूं। चलिए जी, अब अपने अपने पास समाकलित वेग समीकरण अपने को निकालना है, तो अपने पास देखेंगे प्रारंभ में अभिक्रिया, सामान्य अभिक्रिया क्या है बेटा? R is equal to P। इस अभिक्रिया के लिए अभिक्रिया का वेग, अभिक्रिया का वेग क्या होता है? R बराबर क्या होता है? माइनस डी आर की सांद्रता बटा टी, या हाँ या ना? सही है, अभिक्रिया की यही होती है वेग। वही हम जानते हैं कि अभिकारक, अभिक्रिया का वेग समानुपाती होता है अभिकारकों की सांद्रता के शून्य घात के, राइट। तो ये अपने पास समीकरण एक और समीकरण दो, सही है। आप इसे समीकरण दो अभी ना भी लिखें तो इसको यहां पर अपन यूं लिख सकते हैं। बताऊं क्या? अच्छा, slash R is equal to K अभिकारक का सक्रिय द्रव्यमान की घात शून्य। क्लियर? बात समझ आ गई। ये हो गई आपकी समीकरण। समीकरण एक व दो में क्या बाएं पक्ष बराबर है? समान, तो दाएं पक्ष भी क्या होंगे? समान। तो क्या लिखेंगे? माइनस डी आर अभिकारक की सांद्रता अपॉन डी टी बराबर के अभिकारक का सांद्रता का घात शून्य। बात समझ में आई? यस और नो जल्दी बताओ। और ये सब किसके इक्वल है? अभिक्रिया के वेग। डन, कोई दिक्कत नहीं। तो अपन देखते हैं कि minus D R upon D T is equal to क्या है अपने पास?
के। अब ये जो शून्य घात है तो अपन सब जानते हैं यदि किसी घात शून्य हो तो उसकी वैल्यू कितनी होती है, एक। तो यहाँ आ गया के। ठीक, बात समझ में आई। हम इसको ये भी लिख सकते हैं minus D R is equal to K dot D T. समीकरण तीन, ये क्या है? शून्य कोटि अभिक्रिया, शून्य कोटि अभिक्रिया की क्या? अवकलित समीकरण, अवकलित समीकरण, हाँ या ना? ठीक, अब क्या करें, समीकरण तीन का क्या कर दें भाई, समीकरण तीन का समाकलन करने पर, ठीक, आओ जी कर दो समाकलन। समाकलन क्या करोगे, अगर मैं इस माइनस को इसके आगे लिख तो कोई दिक्कत तो नहीं है? बिल्कुल नहीं, होनी भी नहीं चाहिए किसी को भी, है तो बता सकता है, जल्दी बता दो भाई ताकि मैं आगे चलूं। ये लो माइनस यहाँ आ गया, तो हमने लिख दिया डी आर क्या समाकलन बराबर माइनस के डी टी का समाकलन। कई बच्चे सोचते हैं मैम के को बाहर क्यों रखा, अंदर आना चाहिए था ना। अरे जब भी कोई स्थिरांक होता है उसका समाकलन नहीं होता, यस और नो? बिल्कुल, तो समाकलन नहीं हो सकता तो बाहर लिख दिया, स्थिर है वो। अब इसका समाकलन आएगा क्या, डी आर का समाकलन आर होता है माइनस के, और डी टी का समाकलन क्या होता है टी, प्लस क्या आ जाता है सी। सी क्या है बेटा, सी एक समाकलन स्थिरांक है। ओके, बात समझ में आ गई होगी। चलो आगे जल्दी से बताओ तो इस सी का मान कैसे निकलेगा। यदि आर बराबर आर नोड हो, वही t is equal to zero, तो c का मान क्या होगा? यहां तक उतारो जल्दी, फटाफट उतारो जल्दी से। अच्छा बाद में उतार लेना, पहले मैं कर देती हूँ। चलो c का मान क्या होगा, तो c का मान क्या होगा भाई, c का मान होगा, अपन लिखेंगे क्या, r is equal to K गुना टी की जगह जीरो और आर की जगह are not लिख दिया प्लस सी, are not बराबर क्या सी। सही है। समीकरण कितने नंबर थी? समीकरण का मान दिया ही नहीं था। अच्छा समीकरण लिखी नहीं थी। ये भाई समीकरण लिखो, ये समीकरण क्या है? चार। समीकरण चार में सी का मान लिखने पर चलो यस क्या आएगा? R is equal to K minus चलता रहना चाहिए भाई, भूल नहीं जाना, dot T plus R naught. Yes और नो बच्चों जल्दी बताओ। ये है आपकी समीकरण पांच। ये समीकरण आपकी ग्राफ को प्रदर्शित करे, इसे ग्राफीय समीकरण भी यहाँ पर ये ग्राफ को निरूपित करेगी। ओके चलते हैं। अब बेटा अपने को k का मान चाहिए, कैसे निकलेगा? कैसे? इधर ले आऊं k तो बराबर में क्या आएगा? T plus R naught minus R. Yes और नो? अगर मैं इस t को यहां ले जाऊं तो k, अच्छा k dot t लिख दो ना भाई, डायरेक्ट t, कोई बात नहीं, अब वही आदत है ना। K dot T is equal to, ठीक है, बराबर क्या लिख दिया? R naught minus R. Clear? अगर मैं t को इस तरफ लाऊं तो K is equal to R naught minus R upon T। बेटा इसको x भी लिख सकते हैं आप, हाँ या ना? तो हम लोग क्या लिख सकते हैं? K is equal to X upon T। यह रासायनिक समीकरण K is equal to R naught minus R upon T शून्य कोटि अभिक्रिया की समाकलित वेग समीकरण है, समीकरण नंबर छह। ये क्या है? समाकलित वेग समीकरण। बात समझ में आई सभी बच्चों को? तो जल्दी से फटाफट ये लो, ये उतारो फटाफट, दो मिनट जल्दी से जल्दी उतार लेना ताकि क्लियर हो जाए टॉपिक। ओके चलते हैं आगे। अब आ जाओ, ये भी उतार लो। अब अपन चलेंगे आगे ग्राफ। इनसे ग्राफ कौन से बनते हैं, ठीक है। पहला ग्राफ x व t के मध्य, x व t, सांद्रता में परिवर्तन बटा समय, क्या आ रहा है ग्राफ? सांद्रता और समय, x और t के मध्य। अच्छा x और t नहीं, समय, वेग और समय के मध्य ग्राफ, वेग और समय के मध्य ग्राफ, ठीक है, कैसा आएगा? सांद्रता नहीं बदल रही तो समय कितना भी बढ़ाओ वेग कैसे बदलेगा, कोई मतलब नहीं। तो ये क्या रहेगा? Constant, no change. Clear, बात समझ में आ गई। सेकंड, अब ध्यान देना, अब किसके मध्य ग्राफ? अभिकारक की सांद्रता और समय के मध्य ग्राफ, राइट। आपको पांच नंबर ग्राफ ही दिया है ना, इसमें आपको ग्राफ खींचना है, तो कैसे आएगा? अपने पास क्या है भाई, अपने पास रिएक्शन क्या है, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी। R is equal to minus K dot T plus R naught, हाँ या ना? अंतिम सांद्रता, प्रारंभिक सांद्रता, ये क्या है? स्थिरांक। ये समीकरण आपको कोई गणितीय समीकरण की तरह दिखाई दे रही है, जो ग्राफीय समीकरण होती है, सरल रेखीय समीकरण गणित में आती है, y बराबर mx plus c, ये वही है, y axis पर R naught, R x T M ढाल और C स्थिरांक, यानी कांस्टेंट वैल्यू, प्रारंभिक सांद्रता हुई के और टी। तो यहां पर देखो अभिकारक को जब बढ़ा रहे हैं तो बताओ ये चीज माइनस में नहीं आ रही है, तो समय घट रहा नहीं है, और अगर समय बढ़ा रहे हैं तो रिएक्टेंट क्या होगा, घटेगा नहीं, बिल्कुल। तो यह होगी आपकी स्थिति इस तरह से, हाँ या ना? और आपकी ये ढाल जो है वो क्या बता रही है, ढाल आ रही है माइनस के, यानी कि ऋणात्मक, जो समय में वृद्धि के साथ रिएक्टेंट में कमी को प्रदर्शित कर रही। बात समझ में आ गई, टॉपिक क्लियर हो गया होगा कि आपको किस तरह से ग्राफ बनाना है। क्लियर? जल्दी बताओ यस और नो, जल्दी जल्दी जल्दी। ओके जी, ग्राफ भी देख लिया। अब चलते हैं हम आगे, अगला टॉपिक आपका शून्य कोटि अभिक्रिया का अर्ध आयु काल। अर्ध आयु काल का मतलब क्या मैडम? ध्यान से सुनो। अर्ध आयु काल का मतलब अपनी आयु का आधा समय चला जाना, राइट? तो अर्ध आयु हो गई। वैसे ही किसी भी अभिक्रिया का आधा समय यदि निकल जाता है तो उसमें अभिकारकों की मात्रा भी आधी ही रह जाती है, हाँ या ना? बिल्कुल। तो प्रारंभ में जो मोल है वो आधे रह जाएंगे। तो अपने पास अभिक्रिया क्या है? अपने पास अभिक्रिया है के बराबर X upon T, जिसे हम लोग R naught minus R upon T भी लिख रहे हैं। यस और नो? तो यहाँ पर आपके पास जो आपकी प्रारंभिक सांद्रता थी, जब वो अंतिम सांद्रता में मिली तो वो प्रारंभिक सांद्रता कितनी रह गई? आधी रह गई। ये जो आपका आर है ना, ये कितना रह गया? R naught upon two, right. और जो समय है राजा बच्चों, वो क्या रह गया? T half. आपका जो समय है वो समय कितना रह गया बेटे? T is equal to T half. Clear? बात समझ में आ गई होगी। डन। तो हम अब इस समीकरण को कैसे लिख सकते हैं? तो हम लिख सकते हैं कि अपने पास k is equal to अपने पास क्या है? प्रारंभिक सांद्रता माइनस are की जगह आप क्या लिख सकते हैं? R naught upon two upon T की जगह क्या लिखोगे? टी। जल्दी बताओ यस और नो। तो क्या हम ऐसे लिख सकते हैं? R naught upon two into T half. बच्चों अगर आपने इस are not एक है और ये आधा है, तो इस एक में से आधा गया तो ये आधा ही तो बचा प्लस में, यस, तो ये बह गया। अब चलते हैं आगे। तो अपने पास k is equal to क्या आ गया बेटे? अपने पास आ गया are not upon क्या? Two T half. जल्दी बताओ यस और नो। इसको यदि हम लिखना चाहें टी हाफ के रूप में अर्धायु काल, तो हम लिखेंगे आर की सांद्रता सक्रिय द्रव्यमान बटा टू के, और ये के क्या है? ये के है आपका स्थिरांक। तो हम क्या ऐसे लिख सकते हैं? टी हाफ समानुपाती प्रारंभिक सांद्रता, यानी शून्य कोटि अभिक्रिया का अर्धायु काल अभिक्रिया की प्रारंभिक सांद्रता के समानुपाती होता है। जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी जल्दी, यस और नो, बात समझ में आ जानी चाहिए। अब बताओ जी, इनके बीच यदि आप ग्राफ खींचे तो क्या आएगा? टी हाफ और प्रारंभिक सांद्रता के बीच में ग्राफ खींचे तो क्या आएगा? देखो, समय और प्रारंभिक सांद्रता के मध्य आपने ग्राफ खींचा तो क्या आया था? समय और प्रारंभिक सांद्रता के मध्य ग्राफ खींचा तो ग्राफ घटता हुआ आया, प्रारंभिक सांद्रता कम हो रही। लेकिन अर्ध आयु काल के बीच में और इनके बीच ग्राफ खींचोगे तो ये प्लस में आ रहा है, यानी बढ़ता हुआ ग्राफ, और ये आपकी पॉजिटिव क्या है?
बात समझ में आ गई होगी। यस और नो जल्दी बताएंगे, कमेंट में लिखेंगे यस मैम। देखो बेटा, अगर हम लोग इस तरह से करके आपको समझा रहे हैं, इसके पीछे केवल मात्र एक ही पर्पस है कि मेरे बच्चों को ऐसा लगना चाहिए कि हाँ मैम कर रहे हैं तो हम भी कर सकते हैं, है ना। क्योंकि एक टीचर के समक्ष यदि विद्यार्थी बैठा है तो वो विद्यार्थी उस टीचर का क्या होता है, प्रतिबिंब होता है, राइट। तो प्रत्येक विद्यार्थी टीचर का एक क्या होता है, प्रतिबिंब। हम अपनी छवि आप बच्चों में देखते हैं, इसलिए हम इस तरह से मेहनत इसीलिए कर रहे हैं ताकि हमारे बच्चे भी मेहनत करना सीख जाएं। क्लियर? चलें आगे। ओके जी, ओके, चलते हैं अब अगले पड़ाव पर। अब आता है, अपन देखते हैं अपनी अगली कोटि जिसका नाम है प्रथम कोटि अभिक्रिया का समाकलित वेग समीकरण। बेटा प्रथम कोटि जो अभिक्रिया है वो क्या होगी, जल्दी बताओ परिभाषा, सभी बच्चे बताएंगे जल्दी जल्दी, बिना टाइम को कंज्यूम किए, जल्दी बेटा। वे अभिक्रियाएं, वे अभिक्रिया जिनमें अभिक्रिया का वेग अभिकारकों के अभिकारकों की सांद्रता सांद्रता के इकाई घात के समानुपाती होते। क्लियर? यानी ये क्या कहना चाहता है, ये कहना चाहता है आर समानुपाती अभिकारक की सांद्रता के इकाई घात के। क्लियर? बात समझ में आ गई। यानी ये अभिक्रियाएं कभी भी किसी उत्प्रेरक की उपस्थिति में संपन्न नहीं होगी, क्योंकि यहाँ पर अभिक्रिया का वेग सांद्रता पर निर्भर कर रहा है। किसकी सांद्रता? अभिकारकों की सांद्रता। राइट बेटा, बात समझ में आ गई होगी। क्लियर? चले, ओके जी, ओके, ये बात समझ में आ गई सभी बच्चों को। फटाफट फटाफट उतारेंगे। ओके, तो चलिए जी, अब शुरू करते हैं अपन अपना क्या अपनी अवकलित समाकलित वेग समीकरण। आइए जी बच्चा पार्टी, सबसे पहले सामान्य अभिक्रिया क्या है बेटा? R is equal to P, ठीक, किसी को कोई दिक्कत नहीं। तो इसके लिए अभिक्रिया का वेग क्या होगा? अभिक्रिया का वेग हम जानते हैं कि अपने पास R बराबर क्या होता है, minus D R upon D T. वहीं पर R समानुपाती अभिकारकों की सांद्रता के प्रथम घात के। तो ये हो गई समीकरण एक, यहाँ R बराबर हो गया के वन, हाँ या ना? अब अभिकारक की सांद्रता इकाई है इसलिए इसका मान शून्य, घात शून्य नहीं है इसलिए इसका मान एक नहीं है। अगर इसकी वैल्यू यहाँ पर इकाई उसकी घातांक है, इसका मतलब इसका कोई ना कोई मान जरूर होगा, उसकी कोई ना कोई मात्रा जरूर होगी। समीकरण दो, तो समीकरण एक व दो से, समीकरण एक व दो से क्या होगा भाई, जल्दी बताओ। समीकरण एक व दो से दाएं पक्ष बराबर तो बाएं पक्ष भी बराबर, बाएं पक्ष बराबर दाएं पक्ष भी बराबर, तो D R upon D T is equal to K R की सांद्रता इकाई। यस और नो, फटाफट जल्दी बताएंगे। डन, ओके, चलते हैं आगे बेटा। तो हम देखते हैं कि अपने पास माइनस डी बराबर हम क्या लिख सकते हैं, के। अच्छा, इसको मैं थोड़ा सा अलग लिख लेती हूँ अभी ताकि आपको क्लियर हो जाए। क्या क्लियर हो जाए मैं बता देती हूँ, पहले फिर लिखूंगी, है ना। अब अगर मैं इसको यहाँ और इसको यहाँ ले आऊं तो कोई दिक्कत नहीं, ताकि हम उसका अवकलन सही से दिखा सके, समाकलन भी करके। D R upon R is equal to minus K dot D T, clear. तो अब ये समीकरण जो आपके पास तीसरी आई है ये क्या है, प्रथम कोटि अभिक्रिया की अवकलित वेग समीकरण।
ओके, समीकरण तीन का क्या करो भाई, समीकरण तीन का अवकलन, सॉरी क्या करने पर, समाकलन करने, करने। चलें आ जाओ, अब समाकलन करेंगे तो क्या, डी आर की सांद्रता बटा आर की सांद्रता माइनस के डी टी। यस और नो, बात समझ में आ गई, यहां तक क्लियर? किसी को कोई डाउट है तो जल्दी से पूछ सकता है कि मैम यहां से बताओ, कई बार बच्चे कहते हैं ना, तो ध्यान दो भाई। अभिक्रिया फिर उसका अवकलित समीकरण निकालने के लिए हम जानते हैं कि ये अभिक्रिया की दर होती है, ये अभिक्रिया दर नियम होता है, दोनों को अगर बाएं पक्ष बराबर तो दाएं भी बराबर होंगे, एक और दो के, तो लिख दिया यहां से इस dt को इधर ले आए तो r को इधर, ताकि इसका हम समाकलन अच्छे से कर सके, तो ये समाकलन। आओ अब समाकलन कैसे करेंगे, अब समाकलन क्या होगा, समाकलन कैसे किया जाएगा, जरा ध्यान से। समाकलन के लिए कहा जाता है कि अपन देखते हैं कि अपने पास क्या आया भाई, अपने पास आया d r upon r is equal to minus k dot d t, जिसका समाकलन, तो इसका समाकलन होता है L N R is equal to minus k dot T plus C. C क्या है, समाकलन स्थिरांक। यस और नो जल्दी बताएंगे सभी भैया बहनें, है ना, हमारी तरफ बेटा ऐसे कहा जाता है, भैया बहनें, है ना, बच्चे ही हो आप। चलें आइए जी आइए, ठीक। तो सी का मान निकालने के लिए क्या करें, t is equal to zero और r is equal to r naught, कोई दिक्कत? No. L N R is equal to, अच्छा ये समीकरण तो अपन यूं लिखा देते हैं, L N R is equal to क्या, minus के डॉट जीरो प्लस सी की जगह अपन क्या डॉट टी लिख दिया और यहाँ सी, ठीक। एल एन आर की जगह एल एन नॉट लिखेंगे ना, L N R naught is equal to जी, क्या आया, सी। यस और नो जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, बात क्लियर। तो सी का मान क्या आया, सी का मान आया ये, तो सी का मान समीकरण क्या है भाई, वो पीछे कितनी थी, तीन, अब क्या है समीकरण चार, समीकरण चार में समीकरण चार में सी का मान रखने पर आ जाओ, L N R is equal to क्या, minus K dot T plus L N R naught. यहां तक बात सबकी क्लियर हुई या नहीं, सभी बता दो जल्दी से, जल्दी जल्दी बताओ, लेकिन लास्ट तक बने रहोगे तभी बातें क्लियर होगी बेटे। तो अब अपन लिखते हैं इसको इस तरफ, इसको इस तरफ, तो हम लिखते हैं K dot T is equal to क्या, L N R naught minus L N क्या आर। ठीक, इसे हम ये भी लिख सकते हैं L N R naught upon R. जल्दी बताओ यस और नो। ये इधर भाग में है ना, इधर माइनस में है ना, तो जब भी अपन लोग या एल एन की बात करते हैं, मैंने पीछे भी बताया है थर्ड चैप्टर में, तो हमेशा अपन भाग की बात करते हैं, उसको डिवाइड में लिख देते हैं। ठीक, चलें आगे, यहां तक कोई दिक्कत नहीं। तो टी की वैल्यू क्या, तो अपन इसकी एल एन की वैल्यू को भी चेंज कर सकते हैं बेटा। एल एन को अपन किस में कन्वर्ट करें, अगर लोग में, चलो मैं बता ही देती हूँ। अगर एल एन को आप किस में कन्वर्ट करें, एल एन को यदि आप लोग में कन्वर्ट करते हैं तो एल एन से लोग में कन्वर्ट करने के लिए 2.303 का गुणा किया जाता है। ठीक, तो चले, तो अब लोग के साथ में यदि आपको लिखनी है चीजें तो आपको two point three zero, two point three zero three से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो हमने लिखा K dot T is equal to two point three zero three log Aadhaar 10 are naught upon are. यहां तक किसी को कोई डाउट नो, होना भी नहीं चाहिए। अगर केवल के की बात करूं तो 2.303 अपॉन टी लोग आधार 10। यहां तक बात समझ में आ गई। यह है आपकी समाकलित वेग समीकरण, बात समझ में आ गई। और ये जो रिएक्शन आपको ये जो दिखाई दे रही है वैल्यू, इससे अपन ग्राफ बनाएंगे। आप नोट कर लीजिए, जल्दी जल्दी नोट कर लीजिए। क्लियर? तो ये है आपकी क्या, समाकलित वेग समीकरण। ओके जी, ओके, फटाफट उतारेंगे जल्दी से ताकि हम इनके ग्राफ को देख सकें। बात समझ में आ गई सभी बच्चों को? ओके, चलते हैं आगे। अब अपन एक नजर ग्राफ पर, ग्राफ कैसे बनाए जा सकते हैं, क्या बना रहे हैं, ग्राफ। ठीक, सबसे पहला ग्राफ किसके लिए? प्रथम कोटि अभिक्रिया के लिए अगर आप ग्राफ देखते हैं तो वो ग्राफ है आपका सांद्रता व वेग के लिए। तो सांद्रता और वेग में क्या होगा? जैसे जैसे वेग घटता जाएगा, बढ़ाते जाओगे तो सांद्रता जो है वो हमेशा क्या होती जाएगी, घटती चली जाएगी। हाँ या ना? तो वेग बढ़ता चला जाता है। उसके बाद सेकंड जो ग्राफ आप बनाएंगे वो है आपका क्या, किसके मध्य ग्राफ बना रहे हैं आप, किसके मध्य? एल एन आर व टी के मध्य, राइट। तो एल एन आर और टी के मध्य अपनी परि वो समीकरण याद है क्या? L N R is equal to minus K dot T plus L N R naught. ये अभिक्रिया वैसी है, y बराबर एम एक्स प्लस सी, हाँ या ना? तो इसका ग्राफ भी कुछ ऐसा ही आएगा जिसकी ढाल कुछ ये है और ढाल का मान क्या है? माइनस के। यहां पर आपकी प्रारंभिक सांद्रता है और ये धीरे धीरे घट रही है, किसके साथ? समय के साथ। हाँ या ना? जल्दी बताएंगे बात क्लियर हुई या नहीं। सभी बच्चों की जल्दी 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 चले फटाफट बता दीजिए, जल्दी बता दीजिए। ओके जी, ओके, क्लियर हो गया। अगर आपको ग्राफ निकालना हो आर और समय के मध्य तो बताओ कैसा ग्राफ आएगा। याद है, ये रहा। अगर आपको समय और इसके मध्य ग्राफ निकालना हो तो कैसा ग्राफ आएगा? समानुपाती, बढ़ता हुआ। हाँ या ना? बात समझ में आई? जल्दी बताओ, यस और नो? यस। ये हो गया L N R naught upon R upon T. बच्चों समझ आ गई बात, क्लियर हो गया टॉपिक? यस और नो जल्दी बताएंगे। ओके चलिए जी, चलिए आ जाइए। अब चलते हैं अपन प्रथम कोटि अभिक्रिया का अर्ध आयुकाल। अर्ध आयुकाल का मतलब क्या होता है? टी क्या हो जाए? टी हाफ। और जो प्रारंभिक सांद्रता है वो कितनी रह जाए? आधी। यस और नो, जिसे अपन किस में रिप्रेजेंट करते हैं? जिसको अपन आर से रिप्रेजेंट करते हैं, राइट। तो देखो जरा, अपन ने देखा कि अपने पास समीकरण क्या थी भाई राजा बच्चों? अपने पास समीकरण थी K is equal to 2.303 upon T log क्या R naught upon R। Yes और नो? तो अपन क्या लिख सकते हैं? K 2.303, T की जगह T half, log R naught की जगह तो are not ही होगा, लेकिन आर की जगह क्या लिख सकते हैं? Are not upon two. हाँ या ना?
ये कट गए, ये दो ऊपर चले गए, हाँ या ना? इसको आपको नहीं समझ में आ रहा है तो मैं ये लिख देती हूँ, ये लो K is equal to two point three zero three upon T half log क्या आया, are not upon are, जो भाग में था वो इधर गुणा में आएगा, यहां से कट, तो ये लग गया K is equal to two point three zero three. अगर टी हाफ यहां लिख दें तो ज्यादा अच्छा रहेगा, हाँ या ना? जल्दी बोलेंगे। टी हाफ ये यहाँ, ये यहाँ, के लोग क्या लोग आधार। अब इसकी वैल्यू अगर इसको यहाँ दे, यहाँ तो से गुणा, तो आपके पास टी हाफ की वैल्यू क्या आएगी, zero point six nine three upon K. Yes और नो? जल्दी बताएंगे, जल्दी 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 सभी बच्चे, सभी बच्चे जल्दी जल्दी बताएंगे कि आपको टी हाफ निकालना आया या नहीं। बात क्लियर हो गई? मेरे हिसाब से बात समझ में भी आ गई है। इससे न्यूमेरिकल भी आता है, वो मैं लास्ट में कराऊंगी, इसलिए क्लास को लास्ट तक देखना तो बनता है। क्लियर? Okay done. अच्छा, इसका अगर आप ग्राफ बनाते तो कैसे आएगा? टी हाफ और इसके मध्य ग्राफ बनाते हैं, टी हाफ और इसके मध्य, किसके मध्य? लोग are not, तो वही क्या समानुपाती ग्राफ आएगा, स्ट्रेट लाइन आएगी। बात समझ में आ गई? चलिए जी, चलिए चलते हैं आगे। उतार लिया? अच्छा जी उतार लो भाई, उतार लो फटाफट फटाफट फटाफट। चले डन। अब आते हैं आगे। अब अपने पास आता है अगला पॉइंट, अभिक्रिया के वेग को प्रभावित करने वाले कारक। अभिक्रिया जब संपन्न हो रही होती है उसमें कौन से कारक हैं जो उसे इफेक्ट डालते हैं। हमने सांद्र अभिकारक की सांद्रता को तो पढ़ लिया, अभिकारकों की प्रकृति, उत्प्रेरक की उपस्थिति और प्रकाश व ताप का प्रभाव। तो आज अपन देखेंगे उत्प्रेरक की स्थिति। ये तो हो गया, ये अपन अभी डिस्कस करेंगे और ये हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे ताकि आपको चीजें क्लियर हो जाए। ठीक, चले आगे। आइए जी आइए। सबसे पहले है उत्प्रेरक। क्या होते हैं उत्प्रेरक? वे पदार्थ होते हैं जो अभिक्रिया में बिना अभिक्रिया में भाग लेकर स्वयं में बिना परिवर्तन किए अभिक्रिया में परिवर्तन कर देते हैं। यानी कुछ लोग नहीं होते जो खड़े रहते हैं, वो खड़े हैं, वो कुछ नहीं बोल रहे हैं, फिर भी लोग उनसे प्रभावित होकर अपना रास्ता चेंज कर लेते हैं, राइट। वो उस जगह को चेंज करने ही आया था, लेकिन खुद कुछ नहीं कर रहा है, खुद में कोई चेंज नहीं हो रहा है, पर दूसरों में चेंज हो रहा है, इसलिए वो व्यक्ति क्या हुआ? उत्प्रेरक, राइट। तो वैसे ही कहते हैं कि वे पदार्थ जिनकी उपस्थिति से अभिक्रिया वेग बढ़ जाता है परंतु स्वयं में कोई परिवर्तन नहीं होता, उत्प्रेरक कहलाते हैं। उपस्थिति अभिक्रिया का वेग बढ़ाती है अथवा घटाती है, उत्प्रेरक कहलाते हैं। धनात्मक उत्प्रेरक अभिक्रिया के वेग को बढ़ाते हैं, वही ऋणात्मक उत्प्रेरक अभिक्रिया के वेग को घटा देते हैं। राइट, बात समझ में आ गई। जैसे अगर अपन N2 और 3H2 की बात करें तो 2NH3 बनता है Fe की उपस्थिति में और एक MO की उपस्थिति में। Fe की उपस्थिति में बढ़ती है और MO जब साथ जुड़ जाता है तो अभिक्रिया का वेग घट जाता है, यानी उत्प्रेरक बड़ा काम का है। बात समझ में आई? यस और नो, जल्दी जल्दी बताओ। चलो जी चलो, आ जाओ, आगे चलते हैं। उत्प्रेरक की उपस्थिति में यदि कोई अभिक्रिया आप करवा रहे हैं तो वो अभिक्रिया जब संपन्न हो रही होती है तो उसमें उसके वेग पर क्या प्रभाव पड़ता है, यानी अभिकारक उत्पाद में जब बदल रहा होता है तो उत्प्रेरक यदि मैं डाल दूं और अभिक्रिया को मैं संपन्न कराऊं या बिना उत्प्रेरक कराऊं तो क्या फर्क नजर आता है। तो कहा कि यदि आप उत्प्रेरक के बिना कोई अभिक्रिया संपन्न करवा रही हैं तो अभिक्रिया का वेग, उसको अधिक ऊर्जा की आवश्यकता है। वहीं पर अगर आपने उत्प्रेरक डाल दिया, उत्प्रेरक डाल दिया तो वहां पर ऊर्जा क्या हो जाती है, कम हो जाती है। ये ऊर्जा जो है सक्रियण ऊर्जा होती है। सक्रियण ऊर्जा क्या होती है? वह निश्चित न्यूनतम ऊर्जा जो किसी भी अभिकारक को उत्पाद में बदलने के लिए आवश्यक होती है, सक्रियण ऊर्जा कहलाती है। राइट, बात समझ में आ गई होगी। कम ताप पर तीव्र गति से होने लगती है अतः उत्प्रेरक की उपस्थिति में परिवर्तित हो जाती है और सक्रियण ऊर्जा कम कर देती है। E1 उत्प्रेरक की अनुपस्थिति में है और E2 उत्प्रेरक की उपस्थिति में है। राइट, बात समझ में आ गई तो फटाफट लाइक कर दो जल्दी से और लिख दो यस मैम। चलते हैं आगे। अब आता है क्वेश्चन जिसको आपको हल करना है, वो क्या है जरा देख लेते हैं। दर्शाई गई प्रकाश की प्रथम कोटि की अभिक्रिया में निन्यानवे प्रतिशत अभिक्रिया पूर्ण हो जाती है। जब निन्यानवे प्रतिशत पूर्ण हो रही है तब लगा समय और नब्बे प्रतिशत में लगा समय क्या हो? कुछ नहीं, सिंपल थ्योरी है। मान लो कोई अभिकारक जब रिएक्शन शुरू कर रहा है तो उस समय उसकी वैल्यू सौ है और वो 99% खत्म हो चुका है, तो कितना बचा? 0.1 ही तो बचा। हाँ यार, तो इन्होंने लिखा है ना, अपने पास प्रथम कोटि अभिक्रिया ही तो आएगी, क्योंकि उत्पाद की अगर शून्य कोटि बात करूं तो वहां तो सांद्रता मैटर ही नहीं करती शून्य कोटि अभिक्रिया में, तो प्रथम कोटि में ही अभिकारक काम करेगा। तो कहा कि अपने पास ये तो क्या है बेटा आर, और ये क्या है are not R naught minus R, yes और नो? तो कहा कि ये ए जो है और ए में से इतना घटा दिया, इसकी वैल्यू एक मान लो तो मान ली एक, और एक में से यदि एक पॉइंट जीरो जीरो माइनस क्या, एक में से क्या घटा दिया, जीरो पॉइंट नाइन नाइन घटा दिया, तो क्या आया जीरो पॉइंट जीरो वन, यस और नो आ गया। एक बटा, अब इसका पॉइंट हटाया तो हमने लिखा एक बटा क्या, क्या है जीरो पॉइंट जीरो वन, अपन ने हटाया तो यहाँ आ गया जीरो जीरो, तो ये आ गया क्या दस की घात दो, ये रही दस की घात दो, क्लियर। और यहाँ पर वैल्यू अगर आप निकालेंगे तो वो आएगा क्या ए। तो अर्ध समय जो 99% पूर्ण होने पर जो समय चाहिए था वो किसके बराबर आ रहा है, एक के बराबर। क्लियर, बात समझ में आ गई। अब चलते हैं आगे, अगर 90% पूर्ण हो तो वहीं एक में से कितना निकाल दो, 90 निकाल दो, तो क्या आना है देखो 0.90, 0.1, 1 अपॉन टेन, लोग 10 की मान कितना होता है एक, तो कहा वहां पर और यहां पर क्या फर्क आया जरा ध्यान दो। यहां पर एक और ये क्या आया दो, इसको गुणा में चल रहा था ना, आगे ले आए दो, ये दुगुना है वो एक गुना है, यानी कि जब कोई भी अभिक्रिया संपन्न होगी तो वो उसके कितने दो गुने मान के बराबर प्राप्त होगी। बात समझ में आ गई, यस और नो जल्दी बता दीजिए, जल्दी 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 चलते हैं। तो ये था आपका आज का टॉपिक, प्रथम कोटि अभिक्रिया, शून्य कोटि अभिक्रिया की अवकलित समाकलित समीकरण, उत्प्रेरक का अभिक्रिया के वेग पर क्या इफेक्ट होता है वो, और आज जो पढ़ा उसका एक न्यूमेरिकल भी हमने हल कर लिया है। आप चाहें तो इसको उतार सकते हैं ताकि बात क्लियर हो जाए। डन, समझ में आ गई बात। बेटा हमने प्रथम कोटि अभिक्रिया पढ़ी थी, राइट, जिसमें हमने कहा था कि कोई भी अभिक्रिया का जो वेग होता है वो क्या होता है, उसके किसके समानुपाती होता है, अभिकारकों के सक्रिय द्रव्यमान के इकाई घात के समानुपाती, यानी अभिकारकों की सांद्रता के बराबर समानुपाती होता है। ये बात मैंने बताई थी, मैंने वहां पर समझाया था आपको, अगर याद हो तो होना भी चाहिए कि किसी भी अभिक्रिया का वेग अभिकारकों की सांद्रता के इकाई घात के समानुपाती, यानी सांद्रता कोई ना कोई बदलनी चाहिए। कब? जब अभिकारक उत्पाद में बदलता है। It is clear, right? तो यहां पर यह बात तो क्लियर हो जाती है कि अभिकारकों की सांद्रता बदलती है। अगर आपने रिएक्शन के दौरान for example A plus B लिया ना, सी उत्पाद बना दिया, ठीक है, अगर बेटा ए तो बदल रहा है पर बी कांस्टेंट है, स्थिर है, बदल नहीं रहा है, इसका मतलब क्या अभिक्रिया का वेग इस पर निर्भर करेगा? नहीं करेगा। अभिक्रिया का वेग केवल उन्हीं अभिकारकों पर निर्भर करता है जिनकी सांद्रता में परिवर्तन होता है। यदि सांद्रता में परिवर्तन नहीं, यानी कि और घात शून्य हो गई, और शून्य का मतलब तो कांस्टेंट हो गया, वैल्यू एक आ गई, अब कोई परिवर्तन है ही नहीं। सही है कि नहीं? फटाफट कमेंट में यस मैम, जल्दी से जल्दी देखिए फटाफट। ओके जी ओके, ये बात आपको क्लियर हो चुकी है। तो अब हम देख लेते हैं कि ऐसी अभिक्रियाएं जिनमें एक अभिकारक रिस्पॉन्सिबल होता है किसी भी रिएक्ट, कोई भी अभिक्रिया को संपन्न कराने के लिए, तो वो अभिक्रिया जो है वो छद्म कोटि की अभिक्रिया कहलाती है। वो श्रेणी तो प्रथम कोटि की है पर उसमें अभिकारक दो नजर आ रहे हैं, लेकिन काम केवल एक कर रहा है, तो उसे हम क्या कहेंगे? छद्म या आभासी एकाणु अभिक्रियाएं। क्लियर बेटा, बात समझ में आ गई? तो फटाफट इसको उतारेंगे और अब चलते हैं हम अपने आगे। आगे कहना चाहते हैं इसकी परिभाषा क्या होती है। देखो बेटा, ये कह रहे हैं कि वे अभिक्रियाएं जिनकी कोटि एक परंतु आणविकता दो हो। अभिकारक तो दो ही हैं, भाग तो दो ही ले रहे हैं, लेकिन परिवर्तन एक में, परिवर्तन मात्रा में या सांद्रता में, तो वो परिवर्तन कोटि है पर संख्या आणविकता है। अगर आणविकता चेंज है कोटि की तुलना में तो वो छद्म कोटि अभिक्रिया छद्म या आभासी अणुक अभिक्रिया कहलाती है। इस प्रकार की अभिक्रियाओं में एक अभिकारक अधिक्य में होता है। बात समझ में आ गई सभी बच्चों को? वेरी गुड, क्लियर भी हो गया होगा टॉपिक, अब तक कोई भी डाउट नहीं है। सभी बच्चों का क्लियर हो गया? बिल्कुल जी बिल्कुल, अगर हो गया तो यस मैम लिखेंगे जल्दी से कमेंट में, जल्दी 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 मेरे प्यारे बच्चों। चलते हैं आगे, थोड़ा सा देख लेते हैं इसका एग्जाम्पल। कहा है कि एथिल एसिटेट का जल अपघटन करवाओ। एथिल एसिटेट का फॉर्मूला होता है बेटा C H three C double bond O C two H five plus H two. अच्छा एक काम करेंगे, पूछो क्या मैडम, अच्छा इसका आईयूपीएसी नाम लिख के बता दो जल्दी से। सिखाया है? बिल्कुल बताया है ना इलेवेंथ में, इलेवेंथ में पढ़ा हुआ है, मैडम ने सिखाया है। तो फटाफट इसका आईयूपीएसी नाम बताओ क्या होता है। ये जल के साथ जब क्रिया करता है तो एसिटिक अम्ल और सी टू एच फाइव बनाता है, ठीक, ओके। इस अभिक्रिया में अपन क्या देख रहे हैं, कितने अभिकारक बेटा, जल्दी बोलो राजा बच्चों मेरे, कितने अभिकारक हैं? अभिकारक की संख्या की संख्या, साथ ही वो तो हो गई आणविकता, हाँ या ना, वहीं अभिकारक की सांद्रता में परिवर्तन।
आणविकता कितनी? दो, संख्या दो। परिवर्तन केवल किसमें हो रहा है? एक में ही हो रहा है, जल स्थिर है, भाग नहीं ले रहा है। तो यहाँ पर कोटि एक होनी जो चाहिए थी द्वितीय कोटि, पर है कितनी? प्रथम कोटि। तो ऐसी प्रथम कोटि अभिक्रियाओं को छद्म कोटि अभिक्रिया कहते हैं। बात समझ में आ गई बेटा? बिल्कुल जी बिल्कुल। तो यस मैम लिख देंगे। चले आगे, बात क्लियर हो गई। तो बेटा इसमें अभिक्रिया दर को या वेग को हम कैसे प्रदर्शित करेंगे? के केवल और केवल एक अभिकारक। ठीक, क्लियर? बिल्कुल। चलते हैं आगे। अब चलते हैं हम अपने अगले टॉपिक पर, जिसमें अपन पढ़ेंगे क्या? अभिक्रिया वेग को प्रभावित करने वाले कारक। बेटा हमने अभिकारक प्रभावित करने वाले कारकों में अभिकारकों की सांद्रता, दाब, ताप और उत्प्रेरक, चार होते हैं। उत्प्रेरक आपने डिस्कस कर लिया। अब हम करेंगे तीन अन्य बचे हुए, जिसमें क्या है, सबसे पहले तीन कारक, पहला है अभिकारकों की सांद्रता, दूसरा है दाब, तीसरा है ताप। सो वेरी इंपॉर्टेंट, जहां से न्यूमेरिकल आता है। कैसे न्यूमेरिकल आते हैं लास्ट में बताऊंगी, क्लास के लास्ट में, इसलिए लास्ट तक जुड़े रहना है। और ये इतना इंपॉर्टेंट है, मैं कहूं आज ही आप नोट कर लें, इसमें से क्वेश्चन आपकी बोर्ड एग्जाम में छपा हुआ है 101%। ये मेरा अनुभव है जो इतना मैं इतना कॉन्फिडेंस के साथ बोल रही हूँ, आता ही है और आएगा ही, तो इसलिए एंड तक मेरे साथ जुड़े रहना। अगर आपको लगता है कि हाँ आपको अपना समय जो कीमती है उसको यूटिलाइज करना है, तो लास्ट तक मेरे साथ जुड़े रहना। ओके, पर बातें मत करो भाई। तो सबसे पहले अपन चेक कर लेते हैं, सबसे पहले क्या, अभिकारकों की सांद्रता। ठीक, सांद्रता मतलब क्या, मात्रा। अगर आपने एक पात्र में अभिकारक लिए और उनकी मात्रा आप लगातार बढ़ाते जा रहे हैं, लगातार क्या कर रहे हैं आप, बढ़ाते जा रहे हैं, अगर आप बढ़ाते जा रहे हैं तो इसका वेग, इसका वेग ज्यादा हो। हाँ या ना? इसका वेग ज्यादा क्यों है? क्योंकि इसमें अभिकारकों की मात्रा ज्यादा है, सांद्रता ज्यादा है, तो ये ज्यादा रिएक्शन करेंगे और जल्दी जल्दी किसमें कन्वर्ट हो जाएंगे, उत्पाद में। ये रिएक्शन तो करेंगे पर कम होंगे उत्पाद में।
क्लियर? बात समझ आई? तो कहा कि अभिक्रिया का जो वेग होता है वो अभिकारकों की सांद्रता के समानुपाती होता है। यस और नो? फटाफट लिखेंगे यस मैम, ताकि बात क्लियर हो जाए। डन बेटा, बात समझ आ गई, क्लियर हो गया टॉपिक, तो फटाफट लिखेंगे यस मैम। चलते हैं आगे। अब अपना अगला अगला जो है अभिकारकों की सांद्रता के बाद में पहला और दूसरा आता है दाब। जरा ध्यान देना बेटा, दाब क्या है, दाब का मतलब क्या होता है? दाब का मतलब होता है कि यदि, ध्यान करना, अपने पास अभिकारक और उत्पाद में संख्या बी और सी दो है, वहीं पर अभिकारक दो हैं और उत्पाद एक है। अगर उत्पाद की संख्या कम है तो दाब बढ़ाने पर क्या होगा? दाब बढ़ाने पर अणुओं की संख्या यदि क्या है, कम है, तो दाब बढ़ाने पर अभिक्रिया का वेग बढ़ता है। क्यों? क्योंकि अणुओं की संख्या कम उत्पाद में बदल रही है। अगर आप प्रेशर देंगे तो वो ज्यादा टक्कर करेंगे, ज्यादा रिएक्शन करेंगे और किसमें कन्वर्ट हो जाएंगे? उत्पाद। यस और नो, यस और नो से फटाफट बोलो यस और नो। बात वहीं पर यदि उत्पाद पहले से ही ज्यादा बन रहा है और आप फिर प्रेशर डाल रहे हैं तो वो क्या होंगे? टक्कर करते वक्त एक दूसरे को बैठा देंगे। वो कहेंगे नहीं पहले से ही ज्यादा कर रहा हूं, तुम और ज्यादा चाहते हो, अब रुक जाओ करूंगा ही नहीं। तो क्या हो गया? अभिक्रिया वेग का मान घट गया। क्लियर बात समझ? यानी वो वैसे ही जैसे एक बच्चा पढ़ रहा है पहले से और फिर प्रेशर कर रहे हैं कि पढ़ता नहीं है, पढ़ता नहीं है, फिर वो क्या कहते हैं, छोड़ा नहीं पढ़ूंगा मैं, राइट। तो इसीलिए कहते हैं कि बच्चों को अपने रिदम में पढ़ने दो, है ना। रिदम मतलब समय को उपयोग में लाते हुए पढ़ो, खराब नहीं करो भाई, ठीक है। वैसे ही क्लियर हो गई बात, समझ में आ गई। तो दाब का प्रभाव क्या होता है? जब उत्पाद की मात्रा कम तो दाब बढ़ाने पर अभिक्रिया का वेग बढ़ता है, वहीं उत्पाद की मात्रा ज्यादा तो दाब बढ़ाने पर अभिक्रिया का वेग घटता है। इसकी रिएक्शन मैं बता देती हूँ, इसकी दाब के प्रभाव की अभिक्रिया क्या होती है भाई, जरा यहाँ पर कनेक्ट कर देती हूँ। PCl5 is equal to PCl3 plus Cl2। क्या होगा? दाब बढ़ाने पर वेग कम। वहीं पर N2 plus 3H2 is equal to 2NH3। यहाँ देखो कितने हैं अभिकारक, चार, उत्पाद में कितने हैं, दो, कम हो गए तो वेग क्या होगा, बढ़ेगा। बात समझ आ गई, टॉपिक क्लियर हो गया, कोई डाउट नहीं, समझ में आ गया। ओके, तो फटाफट लिखेंगे कमेंट में यस मैम। अब चलें आगे, अब अपना इंपॉर्टेंट टॉपिक पर आते हैं। क्या है? ताप पर निर्भरता। यस और नो, जल्दी बताओ बेटा। कोई भी अभिक्रिया है, है ना, कोई भी पात्र है, उसमें आपने अभिकारक ले लिए, ठीक, और अब आप इसको ऊर्जा दे रहे हैं, ताप दे रहे हैं, ठीक, आप ताप दे रहे हैं तो आप देखते हैं कि ये आपस में रिएक्शन कर रहे हैं और किसमें कन्वर्ट हो रहे हैं, उत्पाद में, ठीक, उत्पाद में बदल रहे हैं। जब ये उत्पाद में बदल रहे हैं तो किसकी वजह से तेजी से बढ़ा? वेग बढ़ गया ना, वेग बढ़ गया, हाँ या ना? तो ताप बढ़ाने पर अभिक्रिया का वेग क्या हो रहा है? बढ़ रहा है, सही है। तो इसे एक गणितीय रूप में या यूं यूं कहूं कि प्रायोगिक रूप में रिसर्च किया गया, कहा कि जब भी आप ताप बढ़ाते हैं तो अभिक्रिया का वेग दो या तीन गुना बढ़ जाता है, राइट, दो या तीन गुना बढ़ जाता है, जबकि टक्कर केवल दो या तीन परसेंट ही होती है, पर ताप इतना रिकवर, इतनी एनर्जी दे देता है, इतनी गतिज ऊर्जा दे देता है कणों को कि वह तुरंत तुरंत किसमें कन्वर्ट हो जाते हैं, उत्पाद में बदल जाते हैं। बात समझ में आई? तो इसको उतारेंगे और अब अपन थोड़ा सा थ्योरी की ओर चल देते हैं। क्या कह रहा है जी, समझो। सामान्यतया ताप में वृद्धि करने पर रासायनिक अभिक्रियाओं के वेग में भी वृद्धि होती है, ठीक है। इसीलिए किसी अभिक्रिया के लिए वेग किसी निश्चित ताप पर निर्धारित किए जाते हैं। यह पाया गया है कि 10 डिग्री ताप बढ़ाएं तो अभिक्रिया का वेग लगभग दुगुना हो जाता है और अभिक्रिया वेग स्थिरांक भी दुगुना हो जाता। ध्यान दो, अगर आप, आप एक डिग्री टेम्परेचर दे रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं। अब आपने उस एक डिग्री में 10 डिग्री बढ़ा दिया तो तुरंत अभिक्रिया का वेग दस दो गुना बढ़ जाता है। क्लियर? बात समझ आई? तो ये कह रहा है कि एक डिग्री पर के टी है तो 10 डिग्री पर क्या होगा, के टी प्लस दस होगा। यस, इसमें कोई दो राय नहीं। और उस समय ताप गुणांक की वैल्यू कितनी आ जाएगी, दो गुनी और तीन गुनी। कुछ अभिक्रियाएं ऐसी होती हैं बेटा, ये तो ठीक बात है, ये ठोसों के लिए है, कोई भी कण है वो भारी है ठोस रूप में, लेकिन गैसों में ऐसा नहीं है। क्यों नहीं है? अच्छा सुनो, आपके पास गैस के मॉलिक्यूल्स हैं, वो पहले से एनर्जेटिक है, उनमें पहले से गतिज ऊर्जा है। यस और नो बोलो जल्दी, है कि नहीं है? है।
है ना? अरे बातें नहीं करो यार, बातें करोगे तो फिर वही दिक्कत है, समझ नहीं आएगा टॉपिक, फिर कहोगे मैडम हम तो यहीं ऐसे ही आ गए थे। अरे ये ऐसे ही नहीं आते, समय की कीमत जानो। अगर समय को तुमने नहीं पहचाना या उसकी कदर नहीं की तो एक दिन समय भी तुम्हारी कदर नहीं करेगा। समय की कदर करो। तो कहा कि आपने कोई गैसीय मॉलिक्यूल लिया तो आपने पास पहले से ये गतिज ऊर्जा क्या है, इनकी गतिज ऊर्जा ज्यादा है। अब आपने और ताप दे दिया और टेम्परेचर दे दिया, तो ये गतिज ऊर्जा ज्यादा होने की बजाय अब क्या हो जाएगा, और ज्यादा गतिज ऊर्जा होने से कण आपस में टकराएंगे ही नहीं, वो रिएक्शन करेंगे ही नहीं, तो अपने को उत्पाद मिलेगा क्या? नहीं। तो कहा कि कुछ गैसीय अभिक्रियाएं जब होती हैं तो उनमें क्या हो जाता है, ताप गुणांक एक से कम हो जाता है, जो दर्शाता है कि अभिक्रिया का वेग ताप के बढ़ाने पर कम हो जाता है। सामान्य ताप बढ़ाने पर अणुओं के मध्य प्रतिक्रिया प्रति सेकंड संख्या बढ़ जाती है, जिससे अभिक्रिया का वेग भी बढ़ जाता है। यस और नो, बात समझ आई कि नहीं? अर्थात हम इसे किस रूप में लिख सकते हैं? अर्थात अभिक्रिया का वेग बराबर है के गुणा टक्करों की संख्या, टक्करों की संख्या के बराबर, जितनी ज्यादा टक्कर उतनी ज्यादा उत्पाद, उतनी ज्यादा अभिक्रिया का वेग, लेकिन वो दुगुनी रफ्तार से बढ़ता है टक्करों की तुलना में। क्लियर, बात समझ आई? तो देखो यहाँ लिख रखा है, परिकलन से ये ज्ञात होता है कि 10 डिग्री ताप बढ़ाने पर अणुओं के मध्य टक्करें केवल 2 से 3% ही हो रही है, पर वेग 200 से 300 गुना, दुगुना या 3 गुना बढ़ जाता है। बात समझ आ गई, क्लियर हो गई? आइए तो फिर इसको एक बार अपन थोड़ा सा ग्राफ में देखते हैं। देखो बेटा, ये चीज क्या बता रही है। अच्छा मैं इस तरफ आ जाती हूँ, ओके, ताकि आपको बात समझ में आ जाए। जरा ध्यान से, यहां पर आपके पास अभिकारक है, रसीदा लिखो, ओके। अभी कहेंगे मैडम क्या ये हमें दिख नहीं रहा है। रिएक्टेंट are है, ठीक, और इनके पास क्या है, पर्याप्त इतनी ऊर्जा है, पर्याप्त पर्याप्त ऊर्जा इतनी है कि वो अभिक्रिया कर सकते हैं, कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन अभिक्रिया करके क्या बनाना है? उत्पाद। जो उसके लिए ऊर्जा चाहिए क्या उतनी है? नहीं। किन के पास? इन सभी के पास नहीं है ना। तो जब आपने टी टेम्परेचर दिया था तब तो उतनी नहीं थी, लेकिन जब आपने 10% बढ़ा दी तो उस समय वो अभिक्रिया जब हो रही थी तो उनमें से कुछ कण इतनी ऊर्जा उनके पास आ गई जिसे हम सक्रियण ऊर्जा कहते हैं, उतनी सक्रियण ऊर्जा आ गई कि वे किसमें कन्वर्ट हो गए, उत्पाद में बदले गए। यानी कि वो अणु इतने एक्साइटेड हो गए और इतने एक्साइटेड हो गए कि उनके पास सक्रियण ऊर्जा के बराबर ऊर्जा आ गई और वो किसमें कन्वर्ट हो गए, वो उत्पाद में बदल गए। क्लियर? बात समझ में आई या नहीं? जल्दी बताओ किसमें बदल गए भाई? उत्पाद में। देखो ये कह रहे हैं ना, यह क्षेत्र अभिक्रिया करने वाले अतिरिक्त अणुओं को दर्शाता है। यस और नो, बात समझ आई या नहीं? क्लियर हुआ या नहीं? टॉपिक क्लियर हुआ या नहीं? कि यहाँ पर पहले अणु इतने ही थे, अब अणु इतने ज्यादा हो गए हैं। बात समझ में आई? यस और नो, जल्दी बता दो, जल्दी बता दो। पहले इतने ही अणु थे भाई जो अभिक्रिया कर रहे थे, अब इतने हो गए हैं। तो अब ये क्या है इसकी, ये 10 डिग्री सेल्सियस तापमान बढ़ाने के बाद अणुओं में क्या हो गई, अभिक्रिया का वेग बढ़ गया और अणुओं की संख्या बढ़ गई। क्लियर? बात समझ में आई या नहीं? जल्दी बताओ कमेंट में, फटाफट बताओ ताकि मैं आगे बढ़ सकूं। जल्दी लिखो भाई, बेटा बातें नहीं करेंगे, बाद में करेंगे, मैं रोज कहती हूँ ना, 5 मिनट बाद में रुकेंगे, उसके बाद आपकी बात करेंगे। ओके, अभी यहाँ पे समझ में नहीं आ रहा वो बात लिखो, बात बातें मत। चलो बात समझ में आ गई, क्लियर हो गया, आ जाओ अब चलते हैं आगे। अब क्या कह रहा है, अभी कह रहा है कि जो अभिक्रिया का वेग आप निकाल रहे थे वहां पर आप देखेंगे कि जो अभिक्रिया का वेग है वो अभिक्रिया का वेग ताप की निर्भरता को हम आरेनियस समीकरण से भी समझ सकते हैं। आरेनियस नामक वैज्ञानिक आया था, उसने कणों के ऊपर रिसर्च किया और उनके टक्कर करके या उनकी आपस में एक टक्कर, टकराने से जो उत्पाद बना है उसमें जो ऊर्जा है वो ताप पर डिपेंड करती है। उसके आधार पर एक समीकरण प्रस्तुत की जिन्होंने आरेनियस समीकरण हम कहते हैं के ए ई, हम इसे लिखते हैं के बराबर A E minus E A upon R T. बेटा यहाँ पर ये क्या है, ए क्या है, आरेनियस गुणांक है या आवृत्ति गुणक है ए, और उसके बाद में ई जो है वो क्या है आपका, ई जो है वो जो ऊर्जा आपको चाहिए, कणों को ऊर्जा जो चाहिए वो एनर्जी के लिए बताया गया है, एक्टिवेशन एनर्जी, और आर जो है वो है गैसीय नियतांक, और टी जो आप परम ताप दे रहे हैं अभिक्रिया के दौरान। ये सक्रियण ऊर्जा है, जे मोल पर जूल पर मोल में व्यक्त करते हैं। अभिकारक और उत्पाद के मध्य सक्रियण संकुल बनता है, जिसे बनाने के लिए जो ऊर्जा चाहिए उसे हम सक्रियण ऊर्जा कहते हैं। वैसे प्रॉपरली किसी भी सक्रियण ऊर्जा को यदि आप पढ़ते हैं तो वो क्या होती है, जरा एक नजर डाल लेते हैं। सक्रियण ऊर्जा क्या होगी, बात समझ में आई गई है दोस्तों कि अणु तो होते हैं, वो भी क्रिया भी कर रहे होंगे, लेकिन वो आपस में रिएक्शन करके क्या उत्पाद में बदले हैं? अगर कोई भी रिएक्टेंट उत्पाद में बदलता है, इसका मतलब उसके पास पर्याप्त ऊर्जा है, सक्रियण ऊर्जा है। क्लियर? तो परिभाषा आपकी स्क्रीन पर है। किसी रासायनिक अभिक्रिया को समझ संपन्न होने के लिए जो न्यूनतम ऊर्जा की आवश्यकता होती है वही सक्रियण ऊर्जा होती है, जिसे एक्टिवेशन एनर्जी कहते हैं, ई ए से रिप्रेजेंट करते हैं। सामान्य अणु परस्पर टक्कर करके सक्रिय अणुओं में बदल जाते हैं। ये टक्करें दो प्रकार की होती है। क्लियर? बात समझ में आ गई, टॉपिक क्लियर हो गया। अब ये कह रहा है कि आप जब टक्कर की ही बात कर रहे हैं तो ये टक्करें क्या है? अगर उत्पाद में बदलता है तो टक्कर है प्रभावी, अगर उत्पाद में नहीं बदलता है तो टक्कर है अप्रभावी। देखिए आइए, अपने पास एक बॉक्स बनाया हुआ है, ये एक मान लो पात्र है जिसमें बहुत सारे कण हैं, रिएक्टेंट बहुत सारे हैं, लेकिन कुछ रिएक्टेंट जो है वो इफेक्टेड है और कुछ रिएक्टेंट इफेक्टेड नहीं है। रिएक्टेंट दो है, एक और दो। अब इनमें जब टक्करें होगी तो अगर ये इफेक्टेड हो गए इनसे तो ये इनके साथ जुड़कर किसमें कन्वर्ट हो जाएंगे, उत्पाद में बदल जाते हैं। किसमें बदल जाते हैं भाई? उत्पाद में बदल जाते हैं। तो दो प्रकार की टक्करें होती है, प्रभावी और अप्रभावी। यदि अप्रभावी है तो उत्पाद नहीं। अगर प्रभावी हैं तो उत्पाद। बात समझ में आई? यानी जो प्रभावी होते हैं अभिकारक वही उत्पाद में बदलते हैं, जो अप्रभावी होते हैं वो उत्पाद में कभी नहीं बदलते हैं। इसीलिए टक्करें भी क्या होनी चाहिए? प्रभावी होनी चाहिए, राइट। अगर आप इसको देखें तो ग्राफ में भी अपन अगर रिएक्शन में अभिक्रिया उष्माक्षेपी और उष्माशोषी हो तो क्या टक्करों से इफेक्टेड होगा? बिल्कुल होगा। ग्राफ में समझते हैं। तो कहा कि आपको सक्रिय ऊर्जा चाहिए लेकिन इफेक्टेड भी होना चाहिए, राइट। देखो भाई, अपने पास रिएक्टेंट तो बहुत सारे हैं, इसमें कोई दो राय नहीं, पर इनमें जो रिएक्टेंट है वो रिएक्टेंट रिएक्शन करके एक एनर्जी उनमें आती है और यहां तक आ जाते हैं, और यह वह न्यूनतम ऊर्जा है जहां पर रिएक्टेंट गतिज ऊर्जा प्राप्त करता है और वो गतिज ऊर्जा इतनी हो जाती है कि वह सक्रियण ऊर्जा के बराबर हो जाती है और वो सक्रियण ऊर्जा प्राप्त करके किसमें कन्वर्ट हो जाते हैं, उत्पाद में बदल जाता है। लेकिन कब? जब ये क्या है, एंडो सॉरी एक्सोथर्मिक है। एक्सोथर्मिक मतलब उष्माक्षेपी है, पहले से ही क्या है, एनर्जेटिक है, बहुत ज्यादा एक्साइटेड है। कुछ लोग नहीं होते बहुत पावर में रहते हैं, यूं घूमते हैं, हलकते घूमते रहते हैं, तो बहुत एनर्जेटिक होते हैं, है ना। कहते हैं यूथ जो है आज का बहुत ही ज्यादा वो है, एक्साइटेड है, लेकिन वो एक्साइटेड जो आप हैं, वो जो ऊर्जा है वो क्या सही दिशा में ले जा रही है आपको? फोकस, सोचो, कमेंट में लिखो यस और नो, जल्दी बताओ। तो सक्रिय ऊर्जा जो गतिज ऊर्जा इनको मिली थी उसका उन्होंने सही दिशा में यूज किया और वो गतिज ऊर्जा सक्रिय ऊर्जा में कन्वर्ट होकर किसमें कन्वर्ट हो गए, प्रोडक्ट में बदल गए। लेकिन वहीं पर यदि आपकी एंडोथर्मिक रिएक्शन है, यानी ठंडे हैं बेचारे, बैठे हैं आराम से, तो उनको क्या करना पड़ेगा, उनको जो एनर्जी आप तुरंत देंगे वो सीधा ही एक्टिवेशन एनर्जी में कन्वर्ट होकर किसमें बदल जाएंगे, उत्पाद में। यानी कि जब आप पहले ऊर्जा देंगे तो पहले वो एक्साइटेड होंगे, धीरे धीरे मूव करेंगे, हाँ जी हाँ आप हिल रहे हैं डुल रहे हैं, चलो अब चलते हैं, अब फिर उठेंगे, फिर रिएक्शन करेंगे, फिर उत्पाद। तो यहाँ उत्पाद कम बन रहा है जबकि यहाँ पर उत्पाद बात समझ में आई? हाँ या ना? क्लियर हो गई, समझ आ गई, यस और नो जल्दी बताएंगे। तो एक्सोथर्मिक और एंडोथर्मिक रिएक्शन कंप्लीट हो गई, बात समझ में आई। सक्रियण ऊर्जा यहाँ पर कम चाहिए और यहाँ पर ज्यादा चाहिए। क्यों कम चाहिए? क्योंकि ये एक्साइटेड पहले से है, ये एक्साइटेड नहीं है, इसलिए इनको अधिक सक्रियण ऊर्जा चाहिए। ठीक है जी, बात क्लियर हो गई, ओके जी, हो गई। अब चलते हैं आगे, सक्रियण ऊर्जा का मान ज्ञात करना। बेटा सक्रियण ऊर्जा को हमने आरेनियस समीकरण के साथ कनेक्ट करने की कोशिश की है, तो वहां से उसको गणितीय और किसमें ग्राफिकल रूप में रिप्रेजेंट करेंगे तो वो किस प्रकार होगी, जरा एक नजर डालते हैं। ग्राफीय और गणितीय विधि द्वारा इसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ग्राफीय विधि और ग्राफीय विधि में आरेनियस समीकरण इस प्रकार की होती है। यदि इसे हम ग्राफीय विधि को यदि हम देखें तो अपन देखते हैं कि इसको हम लोग के रूप में इस प्रकार रिप्रेजेंट कर सकते हैं। और यह अपन जानते हैं कि y बराबर mx plus b या c, जो भी आप लिख रहे हैं कि c और b तो क्या होते हैं, समाकलन स्थिरांक होते हैं। क्लियर? ठीक। अब इसको यदि आप ग्राफ में रिप्रेजेंट करें तो अगर आप इसको ग्राफ में रिप्रेजेंट करते हैं तो आप देखेंगे कि आपके पास y यानी ln k है, तो ln k और वन अपॉन टी के बीच यदि आप ग्राफ खींचते हैं तो ग्राफ कैसा आ रहा है, कैसा है? आगे निशान क्या लगा हुआ है, जरा ध्यान से बताओ, जल्दी बता दो कैसा निशान लगा हुआ है, ऋणात्मक, हाँ या ना, जल्दी बताओ। यस, तो ग्राफ कुछ इस तरह का आएगा और ये आपकी क्या है, ढाल, ढाल क्या है, minus E A upon R, हाँ या ना, जल्दी बताएंगे बच्चों, जल्दी जल्दी जल्दी। बात समझ में आ गई? ग्राफ तो अब आ गए होंगे क्योंकि मैंने प्रथम और शून्य कोटि के पूरे ग्राफ आपको समझाए हैं। बिल्कुल। अब आता है गणितीय विधि से। गणितीय विधि का मतलब क्या है बेटा? ये यूं कह रहे हैं कि यदि आप ताप को क्या करते हैं, यूज कर रहे हैं किसी भी अणु के लिए, तो आपके पास ताप गुणांक जो आएगा, या यूं कहूं वेग जो नियतांक या गुणांक आएगा, उसकी वैल्यू यदि दो रिएक्शन के लिए आप चाहते हैं तो उस समय एक्सो और एंडोथर्मिक रिएक्शन में यदि आप बात कर रहे हैं तो वो आपको मान कैसे प्राप्त होगा, उसका टेम्परेचर जो है वो कितना इफेक्टेड होगा। तो कहा कि अपने पास जो रिएक्शन है वो क्या है बेटा, अपने पास रिएक्शन है एल एन के बराबर minus E upon R one upon T, हाँ या ना, जल्दी बताओ, प्लस एल एन क्या है, ए, ठीक है, पीछे लिखा ना अभी अपन ने, देखो ये रहा, आ गया। इसको यदि आप किस रूप में लिखते, अगर आप इसको प्लस, यहाँ पे अच्छा लिखा नहीं गया है, ओके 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 ओके, मैं लिख देती हूँ, प्लस एल एन ए, जो बी के रूप में लिखा जाता है। ओके, बात समझ आ गई। चलते हैं आगे, ये है था ना ए, इसको अपन कांस्टेंट के रूप में चले आओ। तो ये तो बात समझ में आ गई। तो यहाँ पर यदि आप पहली रिएक्शन के लिए लिखेंगे तो पहली रिएक्शन में तो क्या होगा, वन लिखा जाएगा, L N one T one, first reaction हो गई। Second L N K two is equal to minus E A upon R one upon T two plus L N A, समीकरण दो। यस और नो, जल्दी बताओ। अगर आप अब समीकरण दो में से एक को घटाते हैं, हम ऐसा क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हमें एक अंतर निकालना है कि सक्रियण ऊर्जा के साथ जो ताप है उसका संबंध हम कैसे निकाल सकते हैं, राइट। तो आ जाइए भाई, ये बात तो क्लियर हो गई। तो अब अपन क्या लिखेंगे, L N K two minus L N K one बेटा इज इक्वल टू, ये दोनों कॉमन है तो अपन लिखेंगे minus E A upon R. Yes और नो, जल्दी बताओ जल्दी बताओ जल्दी बताओ। और माइनस अपन क्या लिखेंगे, इसमें से ही इसको घटाना है, minus E A upon R one upon T two, क्योंकि दो में से ही घट रहा है ना, माइनस ई ए अपॉन आर क्या one upon T one. Yes और नो, जल्दी बताओ। तो क्या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, ये माइनस में माइनस में प्लस में हो गया, तो अपन इसको ऐसे लिख सकते हैं ई ए अपॉन आर, दोनों कॉमन ले लिए, कोष्टक में one upon T one plus sorry minus one upon T two. Yes और नो, जल्दी बताओ, बात समझ आई कि नहीं? तो अपन क्या इसको एल एन बराबर K two upon K one लिख सकते हैं, is equal to E A upon R बड़ा कोष्टक one upon T one minus one upon T two. जल्दी बताओ यस और नो। अगर बेटा ये एल एन है, आपको मैंने बताया है, इसको लॉग में लिखूं तो क्या कर दूं, 2.303 से मल्टीप्लाई कर दूं। अरे बोलो भाई जल्दी, तो हम क्या लिख सकते हैं, K two upon K one is equal to E A upon two point three zero three R बड़ा कोष्टक one upon T one minus one upon T two. Yes और नो, फटाफट जल्दी से लिख दो कि बात समझ में आई है या नहीं। क्लियर हो गया राजा बच्चों, बात समझ में आ गई है ना। तो इस प्रकार यह वो समीकरण है जिससे आप सक्रिय ऊर्जा का मान ज्ञात कर सकते हैं, वेग जो आपका गुणांक है उसका मान ज्ञात कर सकते हैं, साथ ही समय जो परिवर्तित हुआ है, जिनमें परिवर्तन हुआ है, T1 T2 का मान भी आप ज्ञात कर सकते हैं। तो सक्रिय ऊर्जा और ताप में जो संबंध बताने वाली समीकरण है वो क्या है? K2 upon K1 is equal to E A upon R, R के साथ में 2.303 बड़ा कोष्टक 1 upon T one minus one upon T two. Clear? बात समझ में आ गई तो फटाफट यस मैम लिखेंगे, जल्दी से इसको आप क्लियर करेंगे। अब चलते हैं अपन आगे अपने नेक्स्ट टॉपिक पर, जो इतना इंपॉर्टेंट है, जहां से क्वेश्चन आता ही आता है। इससे अपन एक क्वेश्चन भी हल करेंगे लास्ट में, तो लास्ट तक जुड़े रहो। तो संघट सिद्धांत क्या है बेटा? संघट का मतलब टक्कर होता है। क्या होता है भाई? टक्कर होता है कि कोई किसी से टकरा रहा है तो कैसे कैसे हो रही है वो टक्कर, है ना। टक्कर तो होती है, आप चलते तो टकराते नहीं एक दूसरे से, टकराते ही हैं। तो टकराने से एक नई चीज यहाँ तो संभव नहीं है, पर रिएक्शन में संभव है। टकराने से नया काम होगा, नया प्रोडक्ट बनेगा। तो वहां ये कहना चाह रहा है कि अपने ने सबसे पहले जो इसके बारे में बताया वो कौन था? वो व्यक्ति था मैक्स स्ट्राउस। मैक्स स्ट्राउस नामक वैज्ञानिक था और साथ में था लुइस। इन दोनों ने मिलकर अणुओं पर रिसर्च किया और कहा कि जब अणु आपस में टकराते हैं तो उत्पाद बनते हैं। इन्होंने कहा कि अणु जो है कि परस्पर, अच्छा यहाँ पर क्या कर लें भाई बच्चों, अणु के परस्पर टकराने से उत्पाद बनता है। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। और उन्होंने इन अणुओं को किस रूप में बाना? ठोस गोले के रूप में। अणु जो है वो ठोस गोला होता है, यानी गोले के रूप में मान लिया। ठीक है, और कहा कि ये आपस में टकराएंगे और टकरा कर किसमें कन्वर्ट हो जाएंगे? उत्पाद में कन्वर्ट। बात समझ में आ गई। फिर उन्होंने कहा कि जब ये टकरा रहे हैं, ठीक बात है भाई, टकरा तो रहे हैं, क्या ये बार बार टकरा रहे हैं या केवल एक बार टकराने से ही उत्पाद में बदल जाते हैं? तो लुइस और मैक्स ने एक नया शब्द दिया जिसे हम कहते हैं संघट आवृत्ति। इन्होंने कहा कि कोई भी अणु इकाई आयतन में उपस्थित है, अणु जो इकाई आयतन में उपस्थित है, वो प्रति सेकंड, वो प्रति सेकंड जितनी टक्कर करता है वो क्या होती है, वही उसकी संघट आवृत्ति। यस और नो, बात समझ आई है नहीं? संघट आवृत्ति का मतलब समझ में आया? प्रति इकाई आयतन में उपस्थित अणुओं की संख्या जो प्रति सेकंड जितनी टक्करें करती है क्या कहलाती है? संघट आवृत्ति कहलाती है। क्लियर? बात शायद समझ में आ गई है सभी बच्चों को। तो टकराने का मतलब, टकराने से ठोस अणुओं से, ठोस अणु जब बार बार टकराएंगे तो वो उसकी संघट आवृत्ति हो गई। ठीक है, यहां तक कोई दिक्कत नहीं। अब कहा कि संघट आवृत्ति जब हो गई तो आप किसी रिएक्शन में बताओ, तो उन्होंने कहा ठीक है, कोई इशू नहीं है, आ जाइए। उन्होंने कहा एक सिंपल सी रिएक्शन है, A plus B is equal to उत्पाद। अगर अपन इसको आर्हेनियस समीकरण को किससे कनेक्ट करने की कोशिश करें, आर्हेनियस समीकरण को हम संघट आवृत्ति से कनेक्ट करने की कोशिश करें, तो उन्होंने कहा हम लिखेंगे K बराबर E, सॉरी K बराबर क्या, K बराबर A E minus E upon R. ठीक है भाई, कोई दिक्कत नहीं, बात समझ में आई भी है, क्लियर है, कोई इश्यू नहीं। तो कहा कि इसे आप यदि संघट आवृत्ति में जोड़े तो आर्हेनियस है, अब ये संघट आवृत्ति में जोड़ो, आवृत्ति में जोड़ो तो कहते हैं कि अब आपको K की जगह K ठीक है, पर A की जगह Z, फिर A B यानी कि जो आर्हेनियस था उसकी जगह पर Z आवृत्ति वाला आ गया, E minus E A upon R. ठीक, यहाँ पर K क्या है बेटा, पूर्व चर घातांक। ठीक, ओके। Z क्या है बेटा, संघट आवृत्ति। क्या है बच्चों, संघट आवृत्ति। क्लियर, बात समझ में आ गई। और ये अपना आरटी तो क्या है, जो अणु आपस में टकरा रहे हैं उनकी संख्या, जिनकी मिनिमम ऊर्जा सक्रियण ऊर्जा के बराबर है, तभी उत्पाद में बदल रहे हैं। यहां तक दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं। तो इन्होंने कहा कि जब भी आप इस तरह की बात करते हैं तो कोई भी अभिक्रिया जो होगी या अभिक्रिया का जो वेग होगा वो दो कारकों पर निर्भर करेगा। किस किस पर? वो निर्भर करेगा सक्रियण ऊर्जा पर और साथ ही निर्भर करेगा क्या? उचित अभिविन्यास पर। मतलब क्या है, आओ एक डायग्राम से समझाते हैं। देखो बेटा, आपके पास एक रिएक्टेंट ये है और एक ये है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। ये रिएक्टेंट आपस में बहुत धीरे धीरे रिएक्शन कर रहे हैं, नजदीक बहुत धीरे धीरे आ रहे हैं। इतना स्लो चलेंगे तो उत्पाद कभी नहीं बन सकता, क्योंकि आपको बहुत समय लग जाएगा, तो वो रिएक्शन कभी मापी नहीं जा सकती। अति मंद अभिक्रिया याद है। वही तो यहाँ पर वो ऊर्जा सक्रियण ऊर्जा के बराबर नहीं है। सेकंड, ऊर्जा सक्रियण ऊर्जा के बराबर है, वो रिएक्शन हो रही है, लेकिन इनका अभिविन्यास नहीं है। जहां से जुड़ना चाहिए वहां से जुड़ नहीं रहा है, क्योंकि यहाँ ऑक्सीजन यहाँ ऑक्सीजन तो प्रतिकर्षण हो रहा है, यहाँ कार्बन होना चाहिए तब जाके वो सही अभिविन्यास होगा। तो ये अभिविन्यास सही नहीं तब भी रिएक्शन नहीं। थर्ड में देखो, ऊर्जा भी है और अभिविन्यास भी है, तो क्या बन रहा है प्रोडक्ट? यस और नो? बात समझ आई है नहीं? जल्दी बताओ। लिख रहा है ना केमिकल रिएक्शन कंप्लीट, सही है। इसीलिए कहा कि कोई भी अभिक्रिया का वेग अभिकारकों की सक्रिय सक्रियण ऊर्जा पर भी निर्भर करता है, साथ ही उसके अभिविन्यास पर भी निर्भर करता है। क्लियर? चलिए जी, चलिए आगे चलते हैं। अब आता है कि अगर अपने पास कोई भी मॉलिक्यूल है, अगर अपने को रिएक्शन करानी है, तो वो रिएक्शन के दौरान हमें उनका अभिविन्यास और हम जब देख रहे हैं तो ग्राफिकल रूप से कैसे रिप्रेजेंट करेंगे। तो कहा कि आपके पास मॉलिक्यूल है जिनके पास इतनी ऊर्जा है कि वो रिएक्शन कर रहे हैं, आपस में टकरा रहे हैं, लेकिन इतनी ऊर्जा नहीं है कि वो उत्पाद में बदल जाए, या यूं कहूं सक्रियण ऊर्जा के बराबर ऊर्जा नहीं है। लिखा है ना, number of particles represented by the area under this part of the curve do not have enough energy to react, right? ठीक है, बैठे हैं बस यहाँ पर, लेकिन जब ये आपस में टकराएं तो कहा कि only the number of particles represented by the area under this part of the curve if have enough enough energy to react. केवल यही इतने हैं जो क्या कर सकते हैं, रिएक्ट करने की इनके पास क्षमता है, या यूं कहूं ऊर्जा है। अगर इतनी ऊर्जा है तब तो प्रोडक्ट बना है, अगर नहीं तो नहीं। तो इन्होंने इसको क्या कहा, एक कॉलेजन थ्योरी के लिए जो अपन अभी देख कर आए हैं, से अपन क्या कहते हैं, कॉलेजन फ्रीक्वेंसी भी कहते हैं।
शायद बात समझ में आ गई कि ग्राफ भी बहुत जरूरी है, ये रिप्रेजेंट करना बहुत जरूरी है। आपको रिप्रेजेंटेशन ऐसा आना चाहिए, आप उतारो ताकि आपको चीजें क्लियर हो जाए, पीछे वाला भी उतारो, आपको क्लियर होना चाहिए चीजें। संगत आवर्ती और संगत सिद्धांत क्लियर है बिल्कुल। अब चलते हैं अपन थोड़ा एक एग्जाम्पल ले लें। प्रश्न है, सक्रिय ऊर्जा ज्ञात करो अगर K का मान इतना हो और अपने पास पूर्व घातांकी कार, कारक इतना हो। ठीक, आपको क्या दिया है, अपने पास ये रिएक्शन है, ये तो हमें पता है, हमें पता है कि इस तरह से इसका फॉर्मूला हम पीछे निकाल कर आए हैं, यस और नो, जल्दी बताओ, निकाला है ना ये फॉर्मूला सभी बच्चों ने? अभी मैंने निकाल के दिखाया था ना गणितीय रूप, यस। तो यहाँ पर अपन देखते हैं कि अपने पास K की वैल्यू दी है, ठीक है, K की वैल्यू अपन ने लिख ली है। उसके बाद अपने पास R की वैल्यू भी दी गई है, टेम्परेचर भी दिया गया है, अपने को एक्टिवेशन एनर्जी चाहिए। अब फटाफट आप सभी बच्चे इसका एक कैलकुलेशन करके मुझे कमेंट में लिखेंगे कि आपका आंसर भी क्या यही आ रहा है, जो दिया है वो मैंने बता दिया है, क्वेश्चन मैंने समझा दिया। अब इसका आंसर जो मैंने लिख कर दिया है, आपका कैलकुलेशन में वही आंसर आना चाहिए। अगर वो नहीं आ रहा है इसका मतलब कैलकुलेशन में दिक्कत है। बेटा फिजिकल केमिस्ट्री के जो चैप्टर्स हैं वो पूरे आपको न्यूमेरिकल बेस्ड होते हैं, इसलिए वहां पर, इसीलिए मैं हर टॉपिक के बाद न्यूमेरिकल करवा रही हूं। इसके पीछे यही पर्पस है कि आपको ये न्यूमेरिकल या गणितीय जो कैलकुलेशन है वो करना आ जाए। तो फटाफट जल्दी से आज इसको करके कमेंट में मुझे लिखकर भेजेंगे और डिस्क्रिप्शन में से होमवर्क जरूर ले लेंगे, ओके, ताकि आपको बात समझ में आ जाए। और सभी बच्चे बेटा पढ़ो, समय की कीमत को जानो, समय बहुत कीमती है, निकल रहा है, अगस्त आ गया है, दिसंबर तक सिलेबस करना है, जनवरी में प्रैक्टिकल है, फरवरी में एग्जाम है बारहवीं के बच्चों का। तो जल्दी से जल्दी फटाफट जल्दी से जल्दी कोर्स करने की कोशिश करो ताकि आपको बातें क्लियर हो जाए, ओके। तो अब अपना ये टॉपिक क्लियर हो गया, खत्म हो गया, न्यूमेरिकल भी समझ में आ गई, क्वेश्चन कौन कौन से आने वो भी समझ में आ गई। तो अब नेक्स्ट क्लास में नए चैप्टर के साथ जब मैं आऊंगी तो वहां पर आपको पूरा तैयारी के साथ कि तीन चैप्टर आपको क्लियर है और उनमें कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं, ओके, ताकि मैं नेक्स्ट क्लास में जब आऊं तो मैं उनके डाउट्स आपको क्लियर कर सकूं। तो तब तक खुश रहो, मस्त रहो, लेकिन पढ़ते रहो। Thank you.